नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tiwari Academy में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 9 के सामाजिक विज्ञान में इतिहास के अध्याय 2 की, जिसका शीर्षक है यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति। तो चलिए शुरू करते हैं और इस अध्याय के पहले पृष्ठ के पहले पैराग्राफ में हमारे सम्मुख यह शीर्षक है सामाजिक परिवर्तन का युग। तो चलिए पहले शुरुआत इसी से करते हैं। दोस्तों, हम सभी ने पिछले अध्याय में देखा फ्रांसीसी क्रांति के विषय में। उसके पश्चात यूरोप में जिस तरह से स्वतंत्रता और समानता के शक्तिशाली विचार फैलते जा रहे थे, उसके बारे में भी हमने पिछले अध्याय में जाना और पढ़ा। फ्रांसीसी क्रांति ने सामाजिक संरचना के क्षेत्र में आमूल परिवर्तन की संभावनाओं का सूत्रपात कर दिया था, है ना। अब हमें यहाँ पर मुख्य रूप से दोस्तों शुरुआत में इस अध्याय की बात करनी है तीन लोगों के समूहों के विषय में, तीन ऐसे समूह लोगों के जिनमें हम उनकी अलग-अलग विचारधाराओं को समझेंगे और देखेंगे कि किस प्रकार से उनकी जो विचारधाराएं हैं उसका जो असर है वो एक राष्ट्र के निर्माण में हमें देखने को मिलता है। हमने लिबरल यानी कि जो उदारवादी समूह है, उदारवादी लोग जो आते हैं, उनकी विचारधारा को भी इसी अध्याय में देखना है। रूढ़िवादी विचारधारा जिन्हें हम कंजर्वेटिव्स कहते हैं उन्हें भी देखना है। और इसके अलावा हम आमूल परिवर्तनवादी या फिर हम इस तरह से कह लें कि रेडिकल, उनकी भी विचारधारा को हम इस अध्याय में जानेंगे। फिलहाल मैं आपको ये बता रहा था कि जैसा कि हमने पढ़ा है, 18वीं सदी से पहले जो फ्रांस है उसका समाज मोटे तौर पर स्टेट्स में बटा हुआ था, श्रेणियों में बटा था। हमने पढ़ा था पहले अध्याय में प्रथम स्टेट, सेकंड स्टेट और थर्ड स्टेट के लोगों के विषय में। प्रथम स्टेट की अगर मैं बात करूं तो वो चर्च से संबंधित जो लोग थे, जो पादरी वर्ग थे, वो प्रथम स्टेट्स में आते थे। द्वितीय स्टेट्स यानी सेकेंड स्टेट्स में हमने देखा था जो कुलीन वर्ग के लोग थे वो आते थे। और जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा जिसमें कुछ शिक्षित लोग जैसे कि वकालत किए हुए, जो वकालत के पेशे से जुड़े हुए थे, है ना, शिक्षक लोग थे। इसके अलावा बचे हुए सारे के सारे जो थे गरीब किसान, मजदूर आदि लोग उसमें आया करते थे, है ना। तो हमें स्टेट्स के बारे में जानकारी है, हमने पहले अध्याय में इन्हें पढ़ लिया है। दोस्तों, समाज की जो आर्थिक और सामाजिक सत्ता है इस पर कुलीन वर्ग और उस समय चर्च का नियंत्रण था, ये भी हमने जाना, पढ़ा पिछले अध्याय में, है ना। लेकिन दोस्तों, क्रांति के बाद इस संरचना को बदलना संभव दिखाई देने लगा, है ना, हमने यह भी देखा था। यूरोप और एशिया सहित दुनिया के जो बहुत सारे हिस्से थे उसमें बात होने लगी, चर्चा चलने लगी व्यक्तिगत अधिकारों के स्वरूप की और सामाजिक सत्ता पर किसका नियंत्रण हो, इन सब महत्वपूर्ण विषयों पर, मुद्दों पर आसपास के समग्र, आप समझिए कि पूरी की पूरी दुनिया में, पूरे विश्व में इस पर जो है चर्चा छिड़ गई है ना। और भारत में भी जो राजा राम मोहन रॉय का जिक्र आता है, हमने कक्षा आठ के इतिहास में इन्हें पढ़ा है, हम जानते हैं, है ना, इन्होंने सती प्रथा का अंत किया था, हमने पढ़ा है। तो राजा राम मोहन रॉय जो हैं भारत में भी, और डेरोजियो, इन्होंने फ्रांसीसी क्रांति के महत्व का उल्लेख किया है। और भी बहुत सारे लोग हैं क्रांति के बाद में यूरोप की स्थितियों के बारे में जो है चल रही बहस में कूद पड़ गए थे। आगे चल करके दोस्तों उपनिवेशों में घटी जो घटनाएं हैं, उपनिवेशों में जो घटनाएं घटी, जैसे हमने पहले अध्याय में पढ़ा था अमेरिका के तेरह उपनिवेशों के विषय में, जिनकी आज़ादी के लिए फ्रांस के जो राजा थे लुई सिक्सटीन, उन्होंने सहायता दी थी। मुझे उम्मीद है आपको याद होगा, है ना। तो इन विचारों को एक नया रूप प्रदान करने में उपनिवेशों में जो घटनाएं घटी उनने भी अपना एक योगदान दिया। लेकिन दोस्तों यूरोप में अभी मतलब यूरोप में भी जो सभी लोग थे वो आमूल समाज परिवर्तन के पक्ष में नहीं थे। इस सवाल पर सबकी अलग-अलग राय थी। आप इसे इस तरह से समझिए कि आज भी किसी एक बड़े विषय पर अगर हम चर्चा करें तो हमारे अपने देश में भी लोगों के अलग-अलग समूह हैं जिनकी अलग-अलग राय हो सकती है। आप इसे इस तरह से देख सकते हैं कि जैसे मान लीजिए अगर हम अर्थव्यवस्था की बात करें, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में तो हमने इसे भी अलग-अलग क्षेत्रों में बांट दिया है, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। तो हर क्षेत्र का अपना अलग योगदान है, है ना। मैं अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में बात कर रहा हूँ। तो ऐसे ही अलग-अलग समूह है, जैसे कि कुछ लोग हैं जो गरीबी जीवन यापन करते हैं गरीबी में, है ना। कुछ लोग हैं जो मध्यम वर्ग में आते हैं, है ना, निम्न वर्ग, फिर मध्यम वर्ग, फिर उससे ऊपर उच्च वर्ग में आते हैं। तो सबकी अपनी अपनी राय है, सबका अपना अपना जीवन है। तो यहाँ पर हमें यही बताया गया है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो बदलाव के लिए तैयार तो थे, लेकिन वो चाहते थे कि ये बदलाव धीरे-धीरे हो, समझ रहे हैं आप। और एक खेमा जो था वो ऐसा मानता था कि समाज का आमूल पुनर्गठन जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ रूढ़िवादी कंजर्वेटिव्स थे और कुछ थे उदारवादी यानी लिबरल्स। और यहाँ पर यह भी बताया है कि संसाद समाधानों के पक्ष में ये लोग थे। उस समय के संदर्भ में इन शब्दों का क्या मतलब था, यानी उदारवादी लोग कौन थे, इनकी क्या विचारधाराएं थी, परिवर्तनवादी, आमूल परिवर्तनवादी जिन्हें रेडिकल कहा गया है, वे लोग कौन थे, इनकी क्या विचारधाराएं थी, और उदारवादी कौन थे, इनकी विचारधाराएं क्या थी, वे सब हम इसी अध्याय में जानेंगे और वो भी शुरुआत में ही जानेंगे इस अध्याय की। यहाँ हमें यह ध्यान रखना चाहिए दोस्तों कि इन शब्दों का अर्थ हर काल में यानी हर समय में और हर परिवेश में एक ही नहीं होता, यानी बदलता रहता है समय के अनुसार, काल के अनुरूप। तो दोस्तों इस अध्याय में हम 19वीं शताब्दी की कुछ महत्वपूर्ण राजनीतिक परंपराओं का अध्ययन भी करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि उन्होंने परिवर्तन के संदर्भ में क्या असर डाला, यानी उन घटनाओं ने, है ना।
इसके बाद में दोस्तों हम एक ऐसी ऐतिहासिक घटना पर अपना ध्यान केंद्रित करेंगे जिसमें समाज के रेडिकल पुनर्गठन का एक गंभीर प्रयास जो है वह किया गया। रूस में जो क्रांति हुई उसके परिणाम से आप कह लीजिए, उसके फलस्वरूप समाजवाद जो है वो 20वीं सदी का स्वरूप तय करने वाले सबसे महत्वपूर्ण शक्तिशाली विचारों की श्रृंखला का हिस्सा बन गया। यानी आप इसे इस तरह से समझिए कि हमने इस अध्याय में जब उदारवादी ग्रुप को देखेंगे, उदारवादी लोग जो लिबरल्स हैं वो क्या सोचते थे, उनकी क्या विचारधारा थी। इसके बाद हम रेडिकल्स को जानेंगे, फिर रूढ़िवादी जो लोग थे उनके विषय में जानेंगे। तो इनसे हट कर के एक अलग समाजवादी विचारधारा का अध्ययन भी हमें मुख्य रूप से जो है इस अध्याय में करना है। लेकिन इसके लिए पहले हमें बहुत ध्यान देते हुए ये समझने की आवश्यकता है कि आखिर इन शब्दों और इन शब्दों से जुड़े हुए लोगों की विचारधाराओं में क्या अंतर था। तो चलिए शुरुआत करते हैं और बात करते हैं उदारवादी, रेडिकल और रूढ़िवादी शीर्षक के अंतर्गत दिए हुए इस पैराग्राफ की। दोस्तों, समाज परिवर्तन के समर्थकों में एक समूह था उदारवादियों का, ठीक है, जिन्हें लिबरल्स कहा जाता था अंग्रेजी में। उदारवादी दोस्तों एक ऐसा राष्ट्र चाहते थे, एक ऐसा देश चाहते थे जिसमें सभी धर्मों का बराबर, सभी धर्मों को बराबर का सम्मान और जगह मिले। याद रखिए, सभी धर्म जो है उनको बराबरी भी मिलनी चाहिए और बराबर का उन्हें सम्मान भी मिलना चाहिए। यानी ये जो उदारवादी थे, आप समझिए कि इनकी विचारधारा जो है ये वाली कितनी अच्छी थी उस समय के हिसाब से भी, है ना भाई, सब धर्म जो है वो बराबर हो, उन्हें बराबर का सम्मान मिले। और शायद दोस्तों हमें ये बात पता है, इस बात, ये बात खबर है कि उस समय जो है यूरोप के देशों में प्रायः किसी एक धर्म को ही ज़्यादा महत्व दिया जाता था, है ना। जैसे कि उदाहरण के तौर पर ब्रिटेन की जो सरकार है वो चर्च ऑफ इंग्लैंड का समर्थन करती थी, ऑस्ट्रिया और स्पेन कैथोलिक चर्च के समर्थक थे, है ना। तो उस समय ये जो विचार है उदारवादी समूह के जो पनपे, उसमें ये एक बहुत मान्यता रखने वाला ये विचार था जो अभी हमने पढ़ा कि सभी धर्मों को बराबर का सम्मान मिलना चाहिए। दोस्तों इसके बाद उदारवादी समूह वंश आधारित शासकों, यानी जो वंश आधारित शासक हुआ करते थे ना, उनकी अनियंत्रित सत्ता के भी विरोधी थे कि जो सत्ता का, जो शासन का की जो शक्ति है वो वंश आधारित नहीं होनी चाहिए, वो इसके खिलाफ थे। वे सरकार के समक्ष व्यक्ति मात्र के अधिकारों की रक्षा के भी पक्षधर थे, है ना। तीसरी बात हमें क्या समझ में आ रही है यहाँ पे कि जो उदारवादी लोग थे उनकी एक विचारधारा ये भी थी कि वे सरकार के सम्मुख समक्ष व्यक्ति मात्र के अधिकारों की रक्षा के भी पक्षधर थे। वो चाहते थे कि हर व्यक्ति को उसके अधिकारों के साथ जीने का अवसर मिले। उनका इस पक्ष में क्या कहना था उदारवादी लोगों का, लिबरल्स का, कि सरकार को किसी के अधिकारों का हनन करने या छीनने का अधिकार नहीं दिया जाना चाहिए। यानी सरकार को कभी भी ये अधिकार ना हो कि वो किसी अन्य नागरिक के, व्यक्ति के अधिकारों का शोषण करे, हनन करे। दोस्तों यह जो समूह है यह प्रतिनिधित्व पर आधारित एक ऐसी निर्वाचित सरकार के पक्ष में था। कौन सा? उदारवादी, समझिएगा। यह प्रतिनिधित्व पर आधारित एक ऐसी निर्वाचित सरकार के पक्ष में था जो शासकों और अफसरों के प्रभाव से मुक्त और इसके साथ ही सुप्रशिक्षित न्यायपालिका द्वारा स्थापित किए गए कानूनों के अनुसार शासन कार्य चलाए। यानी कि क्या चाहता था ये जो उदारवादी समूह था कि निर्वाचित सरकार होनी चाहिए और वो ऐसी होनी चाहिए जहाँ पर शासकों और अफसरों का अफसरों का जो प्रभाव है वो उससे मुक्त हो और जो न्यायपालिका हो वो पूर्णतः सुप्रशिक्षित हो और उसके द्वारा यह स्थापित किए गए कानूनों के अनुसार जितना भी शासन कार्य होता है वह चलाया जाए, ठीक है ना, वह पूरा होना चाहिए दोस्तों। लेकिन इन सब विचारधाराओं के अनुसरण के बाद भी यह जो समूह था यह लोकतंत्रवादी नहीं था। अब आप कहेंगे कि इतनी सारी विचारधाराएं जो लोकतंत्र से जुड़ी हुई है, फिर भी हम ऐसा कैसे कह सकते हैं कि ये एक डेमोक्रेट नहीं है, यानी लोकतंत्रवादी नहीं है? तो उसका कारण मैं आपको बता दूं कि ये लोग जो है वो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी सभी नागरिकों को वोट देना चाहिए, इसके अधिकार देने के पक्ष में नहीं थे। तो फिर किस पक्ष में थे? इन उदारवादी समूह के लोगों का दोस्तों ऐसा मानना था कि वोट का जो अधिकार है ना वो केवल उन्हीं लोगों को दिया जाना चाहिए, उन्हीं नागरिकों को जो संपत्तिधारी हैं, यानी जिनके पास अपनी संपत्ति है। और वहीं पे दोस्तों अगर हम इसके विपरीत रेडिकल समूह की बात करें, है ना, आमूल परिवर्तनवादी समूह की बात करें, तो रेडिकल लोग जो है वो ऐसी सरकार के पक्ष में थे जो देश की आबादी के बहुमत के समर्थन पर आधारित हो, है ना, एक अच्छी बात। यानी रेडिकल समूह के लोग क्या चाहते थे कि देश की अधिक से अधिक आबादी जो है वो क्या करे, मत देने का उसको अधिकार मिले, वो ऐसी सरकार के पक्ष में थे। ये इस वाक्य का अर्थ वही है जो मैं आपको बता रहा हूँ, है ना, देश की आबादी के बहुमत के समर्थन पर आधारित हो, है ना, ठीक है। इनमें से दोस्तों बहुत सारे लोग महिला मताधिकार आंदोलन के भी समर्थक थे। कौन? रेडिकल, है ना। उदारवादियों के विपरीत ये लोग बड़े जमींदारों और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त किसी भी तरह के विशेष अधिकारों के खिलाफ थे, है ना। और उदारवादियों के विपरीत जाकर के बताया गया है कि ये जो रेडिकल लोग थे ये क्या चाहते थे कि जो जितने भी बड़े ज़मींदार हैं, है ना, जो संपन्न उद्योगपति है, उनको किसी भी तरह का जो कोई विशेष अधिकार मिला है ना, वो उसके खिलाफ थे कि भाई विशेष अधिकार क्या, विशेष अधिकार नहीं होना चाहिए किसी के भी पास में। आपने देखा था, हमने जब अध्याय एक में पढ़ा था तो इनको जन्मजात जन्मना कुछ विशेष अधिकार प्राप्त थे कुलीन वर्ग को, है ना, चर्च के पादरियों को, तो वो उस विषय की बात यहाँ पर की जा रही है। निजी संपत्ति के विरोधी ये नहीं थे दोस्तों रेडिकल समूह वाले, लेकिन केवल कुछ लोगों के पास संपत्ति के संकेंद्रण का ये ज़रूर विरोध करते थे कि सिर्फ कुछ ही लोगों के पास में संपत्ति हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, संपत्ति सबके पास बराबर होनी चाहिए, है ना, समान रूप से जो किसी का हक है वो उसको मिलना चाहिए, कहने का तात्पर्य ये है। दोस्तों रूढ़िवादी तबका जो है रेडिकल और उदारवादी दोनों के ही खिलाफ था। अगर हम बात करें रूढ़िवादी की तो अब आप इसमें ये समझिए कि ये रेडिकल से भी अलग है और उदारवादी से भी अलग है, यानी ये जो है दोनों से विपरीत है, यानी अलग है, दोनों के खिलाफ था। लेकिन दोस्तों आप समझिए कि जब फ्रांसीसी क्रांति हुई, है ना। तो उसके बाद में ये जो रूढ़िवादी लोग थे ये भी बदलाव की ज़रूरत को स्वीकार करने लग गए थे। अब स्वीकार करने क्यों लग गए थे? क्योंकि अगर ये स्वीकार नहीं करते तो इनको अलग थलग कर दिया जाता है ना, इनको भी सारी सजाएं वजाएं मिल मिल जाती, क्योंकि ये रूढ़िवादी लोग कौन थे? शासक वर्ग इसमें सम्मिलित था, है ना। अब आप सोचिए कि जो राजा है वो क्यों चाहेगा कि उसकी सत्ता उसके हाथ से छिन जाए? तो समय और मौके का फ़ायदा उठाते हुए वह भी निर्णय में साथ देने के पक्ष में आ गए। कब? जब फ्रांसीसी क्रांति हुई उसके बाद में। दोस्तों, पुराने समय में यानी 18वीं शताब्दी में रूढ़िवादी लोग जो थे वो आमतौर पर परिवर्तन के विचारों का विरोध करते थे, है ना। लेकिन मैं आपको बता दूं कि 19वीं सदी तक आते आते वो भी ये मानने लग गए थे कि कुछ परिवर्तन आवश्यक हो गया है। लेकिन दोस्तों, वह चाहते थे कि अतीत का सम्मान किया जाए, यानी अतीत को पूरी तरह ठुकराया न जाए और बदलाव की प्रक्रिया धीमी हो, ठीक है ना। यानी अब एक तरफ ये बात कर रहे हैं कि ठीक है, हम मान लेते हैं कि बदलाव होना चाहिए, कौन? रूढ़िवादी। लेकिन दूसरी तरफ वो क्या कह रहे हैं कि अतीत को भी पूरी तरह से ठुकराया ना जाए। भाई कौन चाहेगा कि हमारा शासन, हमारी गद्दी एकदम से छिन जाए, है ना। तो वो यही चाह रहे हैं कि भाई पूरी तरह से अतीत को भी ना ठुकराया जाए और ये जो बदलाव की प्रक्रिया की आप बात कर रहे हैं ये धीमी होनी चाहिए, यानी परिवर्तन होने तो चाहिए लेकिन धीमे, बहुत ही धीरे धीरे। दोस्तों, फ्रांसीसी क्रांति के बाद पैदा क्या हुई? राजनीतिक उथल-पुथल। और इस राजनीतिक उथल-पुथल के दौरान आप समझिए कि सामाजिक परिवर्तन पर केंद्रित ये जो विविध विचार हैं इनके बीच में काफ़ी सारे टकराव हुए, है ना। और 19वीं सदी में क्रांति और राष्ट्रीय कायांतरण की विभिन्न कोशिशों ने इन सभी राजनीतिक धाराओं की सीमाओं और संभावनाओं को स्पष्ट कर दिया। इस लाइन का क्या अर्थ है? इस लाइन का ये अर्थ है दोस्तों कि ये जो 19वीं सदी में क्रांति और राष्ट्रीय कायांतरण की जो अलग-अलग प्रकार से कोशिशें हुई ना, जो अलग-अलग विचारों में टकराव हुए, विचारधाराओं में लोगों ने आपस में चर्चाएं करी, है ना, सब तरफ पूरी दुनिया में, तो ये जितनी भी राजनीतिक धाराएं थी उनकी जो सीमाएं थी और जो संभावनाएं थी उनको यहाँ पर एक स्पष्टीकरण मिल गया, या इन्होंने उसको स्पष्ट कर दिया संभावनाओं को, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन की। तो अब औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन हम देखने जा रहे हैं, तो इसमें हम ये देखते हैं कि देखिए क्या हुआ। आप समझिए कि ये जो है ना राजनीतिक रुझान के एक नए युग का प्रतीक था। क्या? औद्योगिकरण। आप इसे समझिएगा, ये जो दौर था ना ये गहन सामाजिक और आर्थिक बदलावों का था। बहुत सारे आर्थिक बदलाव हमें यहाँ पे देखने को मिले और आर्थिक बदलावों के साथ साथ बहुत सारे सामाजिक बदलाव भी यहाँ पर हुए। दोस्तों, ये एक ऐसा समय था जब नए शहर बस रहे थे, लोग जो हैं वो शहरों की तरफ आ रहे थे, नई नई फैक्ट्रियाँ खुल रही थी, नई नई मिलें खुल रही थी और नए नए औद्योगिक क्षेत्र जो है इस समय विकसित हो रहे थे। इसी समय, ये वही समय था जब रेलवे का भी विस्तार काफ़ी हो चुका था, है ना, हो रहा था, और औद्योगिक क्रांति आप कह लीजिए कि उस समय यहाँ तक आते आते संपन्न हो गई थी। अब ये जो औद्योगिकरण था इसका सब पर असर पड़ना था, है ना, क्योंकि हम सब इसी मतलब सभी लोग जो थे वो इसका एक हिस्सा थे और इन्हीं लोगों के बीच से होकर के जो है ये समय गुजर रहा था जिसने इनके इनको औद्योगिकरण के एक नए युग के अंदर ला करके खड़ा कर दिया था। तो अब आप इसे समझिए कि औद्योगिकरण ने औरतों, आदमियों और बच्चों सबको कारखानों में ला दिया। अब आप कहेंगे कि ठीक है औरतों और आदमियों, लेकिन बच्चे भी, तो हाँ बिल्कुल, क्योंकि उस समय काम की बहुत मतलब मांग थी, आप ऐसा समझिए, और जो बच्चे थे वो भी उस समय इसलिए काम किया करते थे। काम के जो घंटे थे आप ये समझिए कि वो बहुत लंबे हुआ करते थे, चौदह, पंद्रह, सोलह इतने घंटे तक के लोगों को काम करना पड़ता था, लेकिन उस काम के मान से जो उस काम की मजदूरी दी जाती थी वो उस समय बहुत ही कम थी। बेरोज़गारी एक आम समस्या बन गई थी और जितनी भी औद्योगिक वस्तुएं थीं इनकी मांग में जब कभी भी गिरावट आ जाती तब ये बेरोज़गारी और ज़्यादा बढ़ जाती। इसे इस तरह से समझिए कि मान लीजिए कि आप जो है कोई एक तरह का उत्पादन करते हैं, है ना, तो वो उत्पादन पे आपने सौ कारीगरों को रख के रखा है अपने कार्य के लिए, क्योंकि वो कारीगर जो हैं वो उत्पादन कार्य में आपकी मदद करते हैं, है ना। लेकिन अचानक से यदि आपके उत्पाद यानी प्रोडक्ट की मांग में कमी आ जाए, है ना, अब जब पहले जितना आप प्रोडक्शन कर रहे थे उसके आधे में ही काम होने लग जाए, तो आप अधिक कर्मचारियों को सैलरी देना पसंद नहीं करेंगे। ऐसा उस समय हुआ। और जब भी मांग कम होती तो इसका असर मज़दूरों पर पड़ता, उनकी, उनके काम पर पड़ता और उन्हें जो है उनकी छटनी कर दी जाती। आप ऐसा समझिए कि उन्हें काम से उस समय के लिए निकाल दिया जाता। तो बेरोजगारी जैसी समस्या उस समय जो है वो बढ़ जाती। इसी बीच में आप इस चित्र को देखिए, ये उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में लंदन के गरीबों की दशा जो है उसी समय के एक व्यक्ति की दृष्टि से है। ये चित्र जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक छोटा सी, छोटी सी जगह है, छोटा सा कमरा है और वहाँ पे कितनी अधिक भीड़ जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। कैसी इनकी दयनीय स्थिति है ये यहाँ पर बताने की कोशिश की गई है। ये लिया गया है Henry Mayhew London labour and London poor 1861 से, है ना। दोस्तों बेरोजगारी और बढ़ जाती थी, है ना, अभी मैंने आपको बताया जब मांग में कमी आ जाती थी तब। और शहर जो है ना वो तेज़ी से बसते और फैलते जा रहे थे, अधिक से अधिक लोग काम की तलाश में आगे बढ़ रहे थे, है ना। और इसीलिए दोस्तों आवास और साफ सफाई का काम जो है वो धीरे धीरे मुश्किल होता जा रहा था। इसे इस तरह से समझिए कि एक कमरे में अगर एक व्यक्ति रहता हो तो साफ सफाई रखी जा सकती है, है ना, कमरा यदि छोटा है तो। लेकिन एक ही छोटे कमरे में जिसमें मुश्किल से दो लोग रह सकते हों, वहाँ पे यदि चार को रहना पड़ जाए, छः को, आठ को रहना पड़ जाए, तब वहाँ पे साफ़ सफाई का ध्यान रखना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। और यही समस्या यहाँ पर भी आ गई थी, है ना। तो साफ़ सफाई का काम भी मुश्किल होता जा रहा था। और जो उदारवादी और रेडिकल लोग थे, ये दोनों ही जो थे इन समस्याओं का हल खोजने की कोशिश कर रहे थे। अब ये क्यों हल खोजने की कोशिश कर रहे थे? क्योंकि इन लोगों का उस समय उनकी इनकी एक मान्यता थी। क्या थी, अब इसे समझिए। लगभग सभी उद्योग जो थे ना वो व्यक्तिगत तो स्वामित्व में थे, है ना, यानी निजी स्वामित्व में थे। कोई एक व्यक्ति है जो किसी एक उद्योग का मालिक है, तब हम कहेंगे कि ये व्यक्तिगत स्वामित्व है। तो बहुत सारे रेडिकल और उदारवादी लोग जो थे उनके पास भी उस समय काफ़ी सारी संपत्ति थी, है ना, संपत्ति मतलब धनवान लोग थे, और उनके यहाँ पर बहुत सारे लोग उस समय नौकरी किया करते थे। तो दोस्तों इन्होंने व्यापार या औद्योगिक व्यवसायों के ज़रिए धन दौलत जो है वो इकट्ठा की थी, और इसलिए ये क्या चाहते थे कि इस तरह के प्रयासों को ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो उस समय बढ़ावा दिया जाए। अब इनकी ऐसी मान्यता थी, इनको ऐसा लगता था कि अगर मजदूर जो है ना वो अगर स्वस्थ होगा और नागरिक पढ़े लिखे होंगे तो क्या होगा कि इस व्यवस्था का भरपूर लाभ उस समय जो है वो लिया जा सकता है। ये लोग जन्मजात मिलने वाले विशेष विशेष अधिकारों के विरुद्ध थे, यानी खिलाफ थे। ये इनकी ऐसी मान्यता थी कि लोगों को जो जन्मजात विशेष अधिकार मिले हैं वो नहीं होना चाहिए, ऐसी कोई व्यवस्था यहाँ पे नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और व्यक्तिगत प्रयास, श्रम और उद्यमशीलता में इन लोगों का गहरा विश्वास था। साथ ही इनकी ये मान्यता भी थी कि यदि हर एक को व्यक्तिगत स्वतंत्रता दी जाए, व्यक्तिगत आज़ादी दी जाए, है ना, तो गरीबों को रोजगार मिलेगा और जिनके पास में पूंजी है, है ना, जिनके पास में पूंजी है, इन्वेस्टमेंट जो कर सकते हैं, उन्हें बिना रोक टोक काम करने का मौका दिया जाएगा, तो समाज जो है वो तरक्की भी कर सकता है, ठीक है। अब दोस्तों इसी कारण से 19वीं सदी का जो शुरुआती दशक थे कुछ, उसमें क्या हुआ कि समाज परिवर्तन के इच्छुक इच्छुक कुछ बहुत सारे कामकाजी स्त्री पुरुष उदारवादी और रेडिकल समूह जो थे उनको वो और जो पार्टियां थी उनके इर्द गिर्द जो है बहुत सारे लोग गोलबंद हो गए थे, है ना, क्योंकि उनको लगता था ये नई सोच है, अच्छी बात है, है ना, आगे बढ़ने की बात की जा रही है, आदि आदि कारण थे इसके। यूरोप में दोस्तों समझिए कि 1815 में जिस तरह की सरकारें बनी, है ना, तो उनसे छुटकारा पाने के लिए उस समय कुछ राष्ट्रवादी, उदारवादी और रेडिकल आंदोलनकारी क्रांति के पक्ष में थे। अगर हम बात करें तो फ्रांस, इटली, जर्मनी और रूस में ऐसे लोग क्रांतिकारी हो गए और राजाओं के तख्ता पलट का प्रयास करने लग गए, है ना। आप, मुझे उम्मीद है कि पूरी कहानी बहुत अच्छे से समझ रहे हैं, पूरा ध्यान केंद्रित है आपका और आप मेरे शब्दों को बहुत अच्छे से सुन रहे हैं, समझने का प्रयास कर रहे हैं, है ना, क्योंकि इतिहास जो है वो बोरिंग उन्हीं लोगों के लिए हो सकता है, उन्हीं विद्यार्थियों के लिए जो कि इमेजिन नहीं करते, यानी जिनकी कल्पना शक्ति क्षीण होती है। लेकिन मैं प्रयास कर रहा हूँ सरल शब्दों को आप, मैं सरल शब्दों के द्वारा आपको चीज़ें समझाने की, ताकि समय समय पर जो है वो आपकी कल्पना शक्ति पर जो है जोर डाले, है ना। तो आप इमेजिन करते रहिए, जो मैं कह रहा हूँ ध्यान से समझिए। हम कहाँ तक पहुँच चुके हैं कि राष्ट्रवादी कार्यकर्ता क्रांति के ज़रिए ऐसे राष्ट्रों की स्थापना करना चाहते हैं, क्रांति के ज़रिए, है ना, यानी जो चाहिए अभी चाहिए। तो ऐसे राष्ट्रों की स्थापना करना चाहते थे जिनमें सभी नागरिकों को कैसे अधिकार प्राप्त हो, समान अधिकार प्राप्त हो, है ना। 1815 के बाद में दोस्तों इटली के राष्ट्रवादी मैजिनी, है ना, गिस्सेपे मैजिनी जो है इनका नाम यहाँ पर आया है, इन्होंने यही लक्ष्य प्राप्त करने के लिए क्या किया, जो इनके समर्थक थे ना उन उनके साथ में मिल करके राजा के खिलाफ एक साजिश रच दी थी, ठीक है। इनके विषय में हमें कक्षा 10 में विस्तार से पढ़ने को मिलेगा, फिलहाल आपके लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। दोस्तों भारत के साथ साथ दुनिया भर के राष्ट्रवादी उनकी रचनाओं को पढ़ते थे, ठीक है। मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं फाइनली यूरोप में समाजवाद का आना, इसके ऊपर। तो यहाँ पर हमें बताया गया है कि समाज के पुनर्गठन की संभवतः सबसे दूरगामी दृष्टि प्रदान करने वाली विचारधारा समाजवाद ही थी। मैंने आपको बताया था कि उदारवाद यानी लिबरल, इसके बाद में रूढ़िवादी, इसके बाद में रेडिकल, और अब मैं अब जो है हमें देखना है समाजवाद के विषय में समाजवादी विचारधारा क्या थी। तो आप इस लाइन से समझ गए होंगे, है ना। यहाँ पर लिखा हुआ है कि समाज के पुनर्गठन की सबसे दूरगामी दृष्टि जिन्होंने प्रदान करी वो कौन सी विचारधारा थी, समाजवादी विचारधारा, है ना। आप ये वाद शब्द से तो परिचित होंगे ही, है ना। ये वाद का अर्थ क्या होता है, जैसे इतना समझ लीजिए कि मेरे अपने कुछ विचार हैं किसी विषय पर, अब हमारा एक समूह बन जाता है और उस समूह का विचार जो है, जो विचारधारा है, वो किसी विषय पर एक हो सकती है। तो उसी विचारधारा को जो है आप ऐसा समझिए कि नाम दिया गया है वाद का, है ना। तो अब मुझे उम्मीद है कि अगर आप अब तक इस शब्द से परिचित नहीं होंगे तो अब आप हो गए होंगे, ठीक है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। देखिए तो कहानी क्या है कि 19वीं सदी के मध्य तक यूरोप में जो है समाजवाद एक जाना पहचाना विचार था। अब इसकी तरफ क्या हो रहा था ना कि बहुत सारे लोगों का ध्यान आकर्षित हो रहा था। अब मन में प्रश्न उठता है कि भाई ऐसा क्या था इस विचारधारा में जो सब लोगों का ध्यान इसकी तरफ आकर्षित हो रहा है। तो आप समझ लीजिए कि समाजवादी विचारधारा जो है उसको आप इस एक विचार से समझिए कि ये समाजवादी लोग जो थे ये निजी संपत्ति के विरोधी थे। समाजवादी जो थे वो क्या थे, निजी संपत्ति के विरोधी थे। क्यों थे निजी संपत्ति के विरोधी, पहले इस बात को समझिए। देखिए, संपत्ति पर निजी स्वामित्व को वो सही नहीं मानते थे। उनका कहना था क्योंकि कि संपत्ति के निजी स्वामित्व की व्यवस्था ही जो है वो सारी समस्याओं की जड़ है। अब ऐसा मानने का कारण क्या था, उन्होंने एक तर्क दिया कि मान लीजिए बहुत सारे लोगों के पास में संपत्ति है, संपत्ति तो है, लेकिन क्या हो रहा है कि इसमें ना दूसरों को रोजगार भी मिल रहा है, लेकिन समस्या ये है कि ये जो संपत्तिधारी व्यक्ति है, जिनकी संपत्ति है, ये इनको सिर्फ अपने ही फायदे से मतलब रहता है। यानी मान लीजिए कि कोई एक व्यक्ति है जिसके पास अपनी संपत्ति है और वो संपत्ति के तौर पर क्या कर रहा है, अपनी संपत्ति का निजी स्वामित्व तो लेकर के बैठा है और बहुत सारे लोग जो मजदूर उसके पास काम कर रहे हैं उसको उन मजदूरों की संपत्ति या उन मजदूरों से कोई संबंध नहीं है, उसको सिर्फ मतलब है अपने निजी स्वार्थ से, है ना। तो ऐसी विचारधारा कौन रख रहा था? समाजवादी, है ना, समाजवादी लोगों की विचारधारा थी। मुझे उम्मीद है आप समझ पा रहे हैं चीज़ों को, है ना। दूसरों को रोजगार भी मिलता है, लेकिन समस्या क्या बताई कि संपत्तिधारी व्यक्ति को सिर्फ अपने फ़ायदे से ही मतलब रहता है और वह उनके बारे में नहीं सोचता जो उसकी संपत्ति को उत्पादनशील बनाते हैं, यानी जिसकी वजह से उनकी संपत्ति में इजाफा हो रहा है, है ना, उनके बारे में वो नहीं सोचता। इसीलिए अगर संपत्ति पर किसी एक व्यक्ति के बजाय पूरे समाज का नियंत्रण अगर हो तो साझा सामाजिक हितों पर ज़्यादा अच्छी तरह ध्यान दिया जा सकता है। ऐसी सोच थी, ऐसा इसी को कहते हैं समाजवादी विचारधारा। दोस्तों, इस तरह का बदलाव चाहते थे समाजवादी और इसके लिए उन्होंने बड़े पैमाने पर अभियान चलाया। अब आगे बढ़ते हैं। एक प्रश्न है हमारे सामने, कोई समाज संपत्ति के बिना कैसे चल सकता है? ठीक है, अब समाजवादी विचारधारा क्या है कि निजी स्वामित्व तो नहीं होना चाहिए, है ना, संपत्ति का, तो फिर कैसे चलेगा समाज बिना संपत्ति के? और समाजवादी समाज का फिर आधार क्या होगा, क्या होना चाहिए? तो इसका उत्तर भी हमें इस पैराग्राफ में मिलने वाला है, ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, समाजवादियों के पास में भविष्य की एक बिल्कुल अलग दृष्टि थी, भिन्न थी, है ना, जो औरों से अलग थी। कुछ समाजवादियों को कोऑपरेटिव यानी सामूहिक उद्यम के विचार में दिलचस्पी थी। आप कहेंगे ये कोऑपरेटिव का मतलब क्या है, तो मैं आपको पहले बता दूं कि कोऑपरेटिव ना एक ऐसा ग्रुप है लोगों का, एक ऐसा समूह है जो कि मिल करके आपस में काम करते हैं, उत्पादन तैयार मतलब उत्पादन करते हैं, और जो फ़ायदा, जो लाभ यानी जो प्रॉफिट होता है उसको प्रत्येक सदस्य के द्वारा किए गए काम के अनुसार आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं यानी बांट देते हैं। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है आप कोऑपरेटिव यानी सामूहिक उद्यम के विचार को समझ गए होंगे, है ना। तो समाजवादियों को जो है, कुछ समाजवादियों को कोऑपरेटिव यानी सामूहिक उद्यम के विचार में दिलचस्पी थी और इंग्लैंड के जाने माने उद्योगपति हैं जिनका नाम आया है रॉबर्ट ओवेन, 1771 से 1858 के बीच की ये कहानी है। इन्होंने इंडियाना यानी अमेरिका में नया समन्वय, न्यू हार्मनी के नाम से एक नए तरह के समुदाय की रचना का उस समय प्रयास किया। अब क्या था इसे समझिए। कुछ समाजवादी दोस्तों ऐसा मानते थे कि केवल व्यक्तिगत पहलकदमी से, है ना, यानी एक व्यक्ति के द्वारा, तो व्यक्तिगत पहलकदमी से बहुत बड़े सामूहिक खेत तो नहीं बनाए जा सकते। वह चाहते थे कि सरकार अपनी तरफ से सामूहिक खेती को बढ़ावा दे। अब इसके लिए एक उदाहरण को देख लेते हैं। फ्रांस में लुई ब्लांक 1813 से 1882 के बीच की कहानी। ये चाहते थे कि सरकार जो है पूंजीवादी उद्यमों की जगह सामूहिक उद्यमों को बढ़ावा दे। ठीक है, और मैंने अभी आपको बताया था कि कोऑपरेटिव ऐसे लोगों के समूह थे जो मिलकर के चीज़ें बनाते थे और मुनाफे को प्रत्येक सदस्य द्वारा किए गए काम के अनुसार, काम के हिसाब से आपस में बांट लेते थे। जिसने जितना काम किया उसको उतना मुनाफा उसके हिसाब से दे दिया गया। अब हम बात करेंगे कार्ल मार्क्स की, है ना। मुझे उम्मीद है ये नाम आपने पहले सुना होगा और अगर नहीं सुना है अब सुन लीजिए, क्योंकि आगे ये नाम आप सुनते रहेंगे, है ना। तो बहुत फेमस है मार्क्सवादी विचारधारा, तो एक इंट्रोडक्शन छोटा सा हमें यहाँ पे मिल जाएगा, तो ज़रूर ध्यान से सुनिएगा। कार्ल मार्क्स 1818 से 1882 के बीच, और फ्रेडरिक एंगल्स, है ना, फ्रेडरिक एंगल्स 1820 से 1895 के बीच, इन्होंने इस दिशा में कई सारे नए तर्क पेश किए। अब इसमें जो कार्ल मार्क्स हैं, इनका विचार क्या था इसे समझिए। इनका ऐसा मानना था कि औद्योगिक समाज एक पूंजीवादी समाज है, है ना। फैक्ट्रियों में लगी गई जो पूंजी है, जो पूंजी लगाई गई है, इस पर पूंजीपतियों का स्वामित्व है और जो पूंजीपति हैं इनका मुनाफा मजदूरों की मेहनत से पैदा होता है। दोस्तों, मार्क्स का ऐसा निष्कर्ष था कि जब तक निजी पूंजीपति इस तरह मुनाफे का संचय करते जाएंगे तब तक मजदूरों की स्थिति में सुधार नहीं हो सकता। जब को-, जब तक कोई व्यक्ति निजी अपने, आ, स्वार्थ से प्रेरित होकर कोई काम करेगा तब तक के दूसरों के फ़ायदे उसको नज़र नहीं आएंगे, है ना। और अपनी स्थिति में सुधार अगर लाना है किनको, मजदूरों को, तो उनको पूंजीवाद व निजी संपत्ति पर आधारित ये जो शासन है इसको उखाड़ फेंकना होगा। ये विचारधारा किसकी है? कार्ल मार्क्स की, ठीक है। दोस्तों, मार्क्स का ऐसा विश्वास था कि खुद की, अ, सॉरी, खुद को पूंजीवादी शोषण से मुक्त कराने के लिए मजदूरों को एक अत्यंत भिन्न किस्म का समाज बनाना होगा जिसमें सारी संपत्ति पर पूरे समाज का यानी, अ, सामाजिक नियंत्रण का, अ, सामाजिक नियंत्रण और स्वामित्व रहेगा। और दोस्तों, इन्होंने भविष्य के इस समाज को साम्यवादी यानी कि कम्युनिस्ट समाज का उस समय नाम दिया। अब कार्ल मार्क्स को यह भी विश्वास था कि पूंजीपतियों के साथ होने वाले संघर्ष में जीत जो है वो अंततः मजदूरों की ही होगी और उनकी राय में दोस्तों कम्युनिस्ट समाज ही जो है वो भविष्य का समाज होगा, ऐसा वो मानते थे। तो मुझे उम्मीद है कि अगर प्रश्न आ गया कि कार्ल मार्क्स की विचारधारा क्या थी तो आप इसका उत्तर देने में अब सक्षम हो जाए हो, है ना। आप समझ गए कि इनकी विचारधारा क्या है। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आगे। अब बात करते हैं समाजवाद के लिए समर्थन की। दोस्तों, समय था 1870 का, है ना, इसका दशक चल रहा था और जैसे जैसे समय आया वैसे वैसे आप समझिए कि समाजवादी जो विचारधारा थी वो उस समय तक पूरे यूरोप में फैल चुकी थी, है ना। और अपने प्रयासों में समन्वय लाने के लिए जो समाजवादी थे उन्होंने दूसरे इंटरनेशनल के नाम से, द्वितीय इंटरनेशनल के नाम से एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था भी उस समय बना ली थी। दोस्तों, इंग्लैंड और जर्मनी के जो मजदूर थे ना, उन्होंने अपने, अपनी जीवन और कार्य स्थितियों में सुधार लाने के लिए एक संगठन बनाना शुरू कर दिया था, है ना। और संकट के समय में अपने सदस्यों को मदद पहुंचाने के लिए वो इन संगठनों ने क्या किया कि कोष स्थापित किए और काम के घंटों में कमी और जो मताधिकार है उसके लिए आवाज़ उठाना शुरू कर दिया। इसी समय दोस्तों जर्मनी में सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी यानी एसपीडी के साथ इन संगठनों के काफ़ी गहरे रिश्ते थे और संसदीय चुनाव में वो पार्टी की मदद भी उस समय किया करते थे, है ना। और 1905 तक ब्रिटेन के समाजवादियों और ट्रेड यूनियन आंदोलनकारियों ने दोस्तों लेबर पार्टी के नाम से अपनी एक अलग पार्टी बना ली थी। आप समझिए 1905 तक के जो ब्रिटेन के समाजवादी थे, है ना, उन्होंने और जो ट्रेड यूनियन के आंदोलनकारी थे उन्होंने क्या किया, लेबर पार्टी के नाम से अपनी एक अलग पार्टी बना ली। और फ्रांस में भी सोशलिस्ट पार्टी के नाम से ऐसी ही एक पार्टी का गठन कर दिया गया। लेकिन दोस्तों ये समय 1905 का था और 1914 तक यूरोप में समाजवादी कहीं भी सरकार बनाने में कामयाब नहीं हो पाए। संसदीय राजनीति में उनके प्रतिनिधि बड़ी संख्या में जीतते रहे। उन्होंने कानून बनवाने में भी अहम भूमिका निभाई, मगर सरकारों में रूढ़िवादियों, उदारवादियों और रेडिकलों का ही दबदबा बना रहा। मुझे उम्मीद है आपको बात समझ में आई है। यह जो चित्र आप देख रहे हैं पेरिस की एक नगर परिषद का यह चित्र है। उस समय जो यहाँ पर भारी उथल-पुथल हुई उसको इस चित्र में दर्शाने का प्रयास किया गया है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम जो है बात करेंगे रूसी क्रांति की, है ना। तो अब हम बात कर रहे हैं रूसी क्रांति की। तो इसमें आप समझिए कि यूरोप के सबसे पिछड़े औद्योगिक देशों में से ये जो है एक था रूस, और रूस में ये समीकरण बिल्कुल उलट गया था, है ना। अब आप इसे समझिए कि 1917 की जो अक्टूबर क्रांति जिसका यहाँ पर जिक्र आया है, इसके साथ में क्या हुआ कि रूस की जो सत्ता है उस पर समाजवादियों ने उस समय कब्जा कर लिया और जो समय है फरवरी 1917 का, उसमें राजशाही का पतन हुआ और अक्टूबर की घटनाओं को ही उस समय जाना जाता है अक्टूबर क्रांति के नाम से, है ना। तो 1917 की अक्टूबर क्रांति के विषय में यहाँ पर हमें जानकारी दी गई है। अब प्रश्न ये उठता है कि ऐसा कैसे हुआ, क्रांति के समय रूस के सामाजिक और राजनीतिक हालात कैसे थे? इन सवालों का जवाब ढूंढने के लिए आइए क्रांति से कुछ साल पहले की स्थितियों पर नज़र डालें। आपको याद होगा हमने पहले अध्याय में भी जब लुई सिक्सटीन के बारे में पढ़ा था तो हमने उस सारी, उन सारी घटनाओं के बारे में देखा था जिनकी वजह से जो है, अ, लुई सिक्सटीन को जो है फांसी पर चढ़ा दिया गया था, है ना। तभी हमें समझ में आई थी सारी चीज़ें। तो चलिए जानकारी इकट्ठा करते हैं, देखते हैं क्या कुछ खास है। सबसे पहले समझते हैं रूसी साम्राज्य 1914। दोस्तों 1914 में यहाँ पर हमें बताया गया है कि रूस और उसका जो पूरा का पूरा साम्राज्य है, इस पर शासन था किसका? ज़ार निकोलस द्वितीय का, है ना। ज़ार निकोलस सेकंड का 1914 के समय रूस और उसके पूरे साम्राज्य पर शासन था। और मॉस्को के आसपास पड़ने वाला जितना भी जो भूक्षेत्र था, उसके अलावा अगर हम बात करें तो जो आज का फिनलैंड है, है ना, मैंने हाईलाइट कर दिया है, आज का फिनलैंड, लातविया, लिथुआनिया, एस्टोनिया, इसके साथ ही पोलैंड, यूक्रेन और बेलारूस के कुछ हिस्से रूसी साम्राज्य के अंग थे, है ना। और ये साम्राज्य प्रशांत महासागर तक फैला और प्रशांत महासागर तक फैला हुआ था। और आज के मध्य एशियाई राज्यों के साथ साथ अगर हम बात करें तो जॉर्जिया, आर्मेनिया और अजरबैजान भी इसी साम्राज्य के उस समय अंतर्गत आते थे, है ना। रूस में ग्रीक ऑर्थोडॉक्स चर्च से उपजी एक शाखा रूसी ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी को मानने वाले बहुमत में थे, लेकिन इस साम्राज्य के तहत रहने वालों में कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट, मुस्लिम और बौद्ध भी उस समय शामिल थे। आप इस चित्र को देखिए, 1914 का यह यूरोप है। मानचित्र में रूसी साम्राज्य और पहले महायुद्ध में शामिल यूरोपीय देशों को दर्शाया गया है, बताया गया है। ये जितनी भी जो शक्तियां हैं, है ना, ये केंद्रीय शक्तियां हैं, ठीक है। और इसके बाद में मैं आपको बता दूं कि ये जो दिख रही है आपको रूसी साम्राज्य, फ्रांस, ये जो हरे कलर से, लाइट ग्रीन कलर से दिखाया गया है, ये मित्र शक्तियां हैं। और ये जो है तटस्थ राज्य है, जो लाइट ग्रे कलर से आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके साथ में ये जो है तटस्थ राज्य के बाद में जो केंद्रीय शक्तियों से जाकर के मिल जाते हैं, है ना, ये वो है। इसमें जो है नाम आता है हमारा बुल्गारिया का और ऑटोमन साम्राज्य का, है ना। और ये जो ग्रीन वाले हैं, ये कुछ जैसे इटली हो गया, यूनान हो गया, पुर्तगाल हो गया, है ना, इनको ऐसा समझिए कि ये कुछ ऐसे तटस्थ तटस्थ राज्य हैं जो बाद में मित्र शक्तियों से जाकर के मिल जाते हैं, ठीक है, या मिल गए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आई होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए अब हम बात करते हैं अर्थव्यवस्था और समाज की, ठीक है। तो दोस्तों हमें यहाँ पर बताया गया इस पैराग्राफ में कि 20वीं सदी की शुरुआत जब होती है ना, तो उसी समय जो रूस की आबादी है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो किससे जुड़ जुड़ा हुआ था, किसमें, खेती बाड़ी से उस समय जुड़ा हुआ था, है ना। और यहाँ पर हमें ये बताया है कि रूसी साम्राज्य की उस समय लगभग पचासी प्रतिशत, एट्टी फाइव परसेंट जो लोग थे, जो जनता थी, वो अपनी आजीविका के लिए खेती पर ही उस समय निर्भर थी। अब आप इसे समझिए कि यूरोप के किसी भी देश में खेती पर आश्रित जनसा, जन, जनता का जो प्रतिशत है वो इतना नहीं था। उदाहरण के लिए अगर हम देखें तो यहाँ पर बताया गया है फ्रांस और जर्मनी की बात। तो फ्रांस और जर्मनी में अगर हम देखें तो खेती पर निर्भर आबादी जो है वो 40 से पचास, पचास प्रतिशत से ज़्यादा नहीं थी। रूसी साम्राज्य के किसान जो थे वो अपनी ज़रूरतों के साथ साथ बाजार के लिए भी पैदावार करते थे और रूस अनाज का एक बड़ा निर्यातक था, है ना। और मैं आपको बता दूं कि उद्योग जो थे ना वो बहुत कम थे। सेंट पीटर्सबर्ग और मॉस्को जो थे वो प्रमुख औद्योगिक इलाके थे उस समय। हालांकि ज़्यादातर उत्पादन कारीगर ही किया करते थे, लेकिन कारीगरों की जो वर्कशॉप थी उसके साथ साथ बड़े बड़े कल कारखाने भी उस समय मौजूद थे, है ना, मशीनी कारखाने। बहुत सारे कारखाने 1890 के दशक में चालू हुए थे दोस्तों, जब रूस के रेल नेटवर्क नेटवर्क को जो है उस समय फैलाया जा रहा था, है ना। तो रूस में जो रेल नेटवर्क है वो कब फैलाया जा रहा था? 1890 के दशक में, है ना, उसके आसपास। एमसीक्यूज में पूछे जा सकते वाले प्रश्न है, इसीलिए मैं आपको रिपीट करके थोड़ा सा बता रहा था। बाकी जितनी भी चीज़ें इस अध्याय में, इस वीडियो में मैं आपको हाईलाइटेड करके दिखा रहा हूँ, मेरी ऐसी उम्मीद रहती है आपसे, ऐसी अपेक्षा रहती है कि आप जो है उसे ध्यान में रखने का प्रयास करते हैं। दोस्तों उसी समय रूसी उद्योगों में विदेशी निवेश भी जो था ना वो बहुत तेज़ी से बढ़ा था। आप जानते हैं विदेशी निवेश क्या होता है, यानी विदेशों का निवेश करना। इन कारकों के चलते दोस्तों कुछ ही साल हुए और रूस के जो कोयला उत्पादन, जो रूस का कोयला उत्पादन था उसमें दुगुना और स्टील उत्पादन में चार गुना वृद्धि हो गई थी। और सन 1900 तक कुछ इलाकों में तो कारीगरों और कारखाना मजदूरों की संख्या जो है वो लगभग बराबर हो चुकी थी, है ना। कौन किन किन की संख्या बराबर हो गई? कारीगरों की, कारीगरों की और कारखाना मजदूरों की। यह चित्र जो आपके सामने दिया हुआ है इसको ध्यान से देखिए। ये युद्ध से पहले सेंट पीटर्सबर्ग में बेरोजगार किसान का चित्र है। बहुत सारे लोग धर्मार्थ लंगरों में खाना खाते थे और खस्ताहाल मकानों में उस समय रहा करते थे। दोस्तों ज़्यादातर कारखाने जो है ना वो उद्योगपतियों की निजी संपत्ति थे उस समय, है ना। और मजदूर जो थे, जो मजदूर वर्ग था, उनको उस समय न्यूनतम वेतन मिलता था, है ना, हमने देखा था। तो न्यूनतम न्यूनतम वेतन उनको मिलता रहे और काम की जो पाली है उसके घंटे निश्चित हो, इस बात का ध्यान रखने के लिए सरकारी विभाग जो था वो बड़ी फैक्ट्रियों पर नज़र रखा करता था। लेकिन फैक्ट्री इंस्पेक्टर भी जो था वो नियमों के उल्लंघन को रोक पाने में नाकामयाब रहता था, है ना। आप ऐसा समझिए कि फैक्ट्री इंस्पेक्टर भी उस समय जो थे वो नियमों के जो उल्लंघन हो रहे थे उनको रोक नहीं पाते थे। कारीगरों की इकाइयों और वर्कशॉपों में काम का काम की जो पाली थी वो प्रायः पंद्रह घंटे तक खिंच जाती थी। अब आप समझिए, जबकि कारखानों में मजदूर आमतौर पर दस से बारह घंटे की पालियों में काम किया करते थे। दोस्तों मजदूरों के रहने के लिए भी कमरों से लेकर डॉर्मिटरी तक तरह तरह की व्यवस्था यहाँ पर मौजूद थी। सामाजिक स्तर पर मजदूर बटे हुए थे और कुछ मजदूर अपने मूल गांवों के साथ अभी भी गहरे संबंध यहाँ पर बनाए हुए थे, है ना। आप इमेजिन करते चलिए कि एक चीज़ को, बहुत सारे मजदूर जो हैं हम यहाँ पर देख रहे हैं कि स्थायी रूप से शहरों में ही बस चुके हैं। उनके बीच में योग्यता और दक्षता के स्तर पर भी काफ़ी दक्षता के स्तर पर भी काफ़ी फ़र्क है। सेंट पीटर्सबर्ग के एक धातु मजदूर ने कहा था, आप इसे समझिएगा क्या कहा था।
उसने कहा, धातुकर्मी मजदूरों में खुद को साहब मानते थे, उनके काम में ज़्यादा प्रशिक्षण और निपुणता की ज़रूरत जो रहती थी। दोस्तों 1914 में फैक्ट्री मजदूरों में औरतों की संख्या 31% थी, 31%, लेकिन उन्हें पुरुष मजदूरों के मुकाबले कम वेतन मिलता था, मर्दों की तनख्वाह के मुकाबले आधे से तीन चौथाई तक। यानी आप इसको इस तरह से समझिए कि अगर मैं भारतीय रुपयों में उदाहरण देने का प्रयास करूं आपको, तो जैसे पुरुष, पुरुषों को एक दिन के लिए मजदूरी जो है वो दी जा रही है मान लीजिए 100 रुपये, तो महिलाओं को जो है 50 रुपये और इससे एक चौथाई यानी 25 रुपये तक के दिए जाते थे, यानी पुरुषों की तुलना में कम, है ना। अब समझिए दोस्तों, मजदूरों के बीच मौजूद फासला उनके पहनावे और व्यवहार में भी साफ दिखाई देता था। यद्यपि दोस्तों कुछ मजदूरों ने बेरोजगारी या आर्थिक संकट के समय एक दूसरे की मदद करने के लिए संगठन बना लिए थे, लेकिन ऐसे संगठन बहुत कम थे, है ना, अधिक नहीं थे। अब आगे बढ़ने से पहले मैं ये स्रोत आपके सामने पढ़ना चाहूँगा जो आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, स्रोत का, इसे समझिएगा, मैं शब्दशः पढ़ूंगा। उस समय के समाजवादी कार्यकर्ता अलेक्जेंडर शल्यापनिकोव के वक्तव्य से पता चलता है कि बैठकें कैसे आयोजित उस समय की जाती थी, है ना। अब क्या बोला इन्होंने, कैसे बैठकें उस समय आयोजित होती थी, इसे समझिएगा, है ना। एक एक कारखाने और दुकान में जा जाकर प्रचार किया जाता था, अध्ययन चक्र भी चलाए जाते थे, संबंधित अधिकृत मुद्दों के मामलों पर कानूनी बैठकें भी बुलाई जाती थी। लेकिन इस गतिविधि को मजदूर वर्ग की मुक्ति के व्यापक संघर्ष में बड़ी निपुणता से पिरो दिया जाता था। गैर कानूनी बैठकें ज़रूरत के वक्त फ़ौरन आयोजित कर ली जाती थी, लेकिन लंच के दौरान शाम को फाटक के बाहर यार्ड में या कई मंजिला इमारत की सीढ़ियों में व्यवस्थित ढंग से बैठकें आयोजित की जाती थी। सबसे जागरूक जागरूक मजदूर दरवाजे के पास प्लग का काम संभालते थे और मुहाने पर पूरी भीड़ इकट्ठा हो जाती थी। वहाँ सबके सामने एक आंदोलनकारी खड़ा होता था। मालिक टेलीफोन पर पुलिस को इस बारे में जानकारी देते थे, लेकिन जब तक पुलिस पहुंचती थी तब तक भाषण पूरे हो चुके होते थे और ज़रूरी फैसले ले लिए जाते थे। Alexander Shlyapnikov on the eve of 1917, uh, reminiscences from the revolutionary underground. मुझे उम्मीद है ये आपको समझ में आया है। फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं और अब ध्यान से समझिएगा दोस्तों, इन सारे विभेद विभेदों के बावजूद जब किसी को नौकरी से निकाल दिया जाता था, समझिएगा, या उन्हें मालिकों से कोई शिकायत होती थी, तो मजदूर एकजुट होकर हड़ताल भी कर देते थे। अट्ठारह सौ छियानवे, अट्ठारह सौ सत्तानवे के बीच कपड़ा उद्योग में और 1902 में दोस्तों धातु उद्योग में ऐसी हड़तालें काफ़ी बड़ी संख्या में आयोजित की गई थी। आप ये समय याद रखिएगा, अट्ठारह सौ छियानवे से सत्तानवे के बीच का और इसके बाद 1902 का।
इस समय जो है धातु उद्योग में ऐसी हड़तालें काफ़ी बड़ी संख्या में आयोजित की गई थी। दोस्तों, देहात की जो ज़्यादातर ज़मीन होती थी उस पर किसान खेती किया करते थे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो विशाल संपत्तियां थीं उन पर सामंतों, राजशाही और ऑर्थोडॉक्स चर्च का कब्जा था। ठीक है, मजदूरों की तरह मजदूरों की तरह दोस्तों किसान भी जो थे वो बटे हुए थे। अभी हमने ऊपर देखा कि मजदूर किस तरह से बटे हुए थे, पहनावे से लेके उनकी काबिलियत तक के, है ना, शिक्षा और उनकी तकनीकी ज्ञान से वो बटे हुए थे। किसान दोस्तों बहुत धार्मिक स्वभाव के थे। इक्का दुक्का अपवादों को छोड़ दिया जाए तो वे सामंतों और नवाबों का बिल्कुल सम्मान नहीं किया करते थे। नवाबों और सामंतों को जो सत्ता और हैसियत मिली हुई थी वह लोकप्रियता की वजह से नहीं, बल्कि जार के प्रति उनकी निष्ठा और सेवाओं के बदले में मिली थी। दोस्तों, यहाँ की स्थिति फ्रांस जैसी नहीं थी। मिसाल के तौर पर आप देखिए कि फ्रांसीसी क्रांति के दौरान ब्रिटनी के किसान न केवल नवाबों को सम्मान करते नवाबों का सम्मान करते थे, बल्कि उन्होंने नवाबों को बचाने के लिए बाकायदा लड़ाइयाँ भी लड़ी थी, है ना। लेकिन इसके विपरीत अगर आप यहाँ पे देखें रूस में, तो रूस के जो किसान हैं वो ये चाहते थे कि नवाबों की ज़मीन छीनकर किसानों के बीच बांट दी जाए। बहुधा वह लगान भी नहीं चुकाते थे, है ना, और कई जगह तो ज़मींदारों की हत्या भी की जा चुकी थी। 1902 में दक्षिणी रूस में ऐसी घटनाएं बड़े पैमाने पर दोस्तों घटी और 1905 में तो पूरे रूस में ही ऐसी घटनाएं घटने लग गई थी। दोस्तों, रूसी किसान यूरोप के बाकी किसानों के मुकाबले एक और लिहाज से अगर हम बात करें तो भिन्न थे। यहाँ के किसान समय-समय पर सारी ज़मीन को अपने कम्यून यानी मीर को सौंप देते थे और फिर कम्यून ही यानी जो पालिका थी वो भी प्रत्येक परिवार की ज़रूरत के हिसाब से किसानों को ज़मीन बांटता था। ठीक है ना, मुझे उम्मीद है आपको बात समझ में आई होगी, है ना। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो रूस में समाजवाद के अंतर्गत अब हमें ये देखना है कि 1914 से पहले अगर हम बात करें तो रूस में जितनी भी राजनीतिक पार्टियां थी वो गैरकानूनी थी, है ना। यहाँ पर दिया हुआ है, मैंने हाईलाइट भी किया है। और मार्क्स के जो विचार थे ना, उनको मानने वाले जो भी समाजवादी थे उन्होंने क्या किया, अठारह सौ अंठानवे में Russian Social Democratic Workers Party यानी रूसी सामाजिक लोकतांत्रिक श्रमिक पार्टी का गठन कर लिया था। अब सरकारी आतंक के कारण इस पार्टी को गैर कानूनी संगठन के रूप में काम करना पड़ता था, है ना। मुझे उम्मीद है आप बात समझ रहे हैं। और इस पार्टी का एक अखबार भी निकलता था। उसने क्या किया, मजदूरों को संगठित किया था और हड़ताल जैसे जो कार्यक्रम होते थे वो आयोजित किए थे। कुछ रूसी समाजवादियों को ऐसा भी लगता था कि जो रूसी किसान हैं वो जिस तरह समय-समय पर ज़मीन बांटते हैं उससे ये पता चलता है कि वह स्वाभाविक रूप से समाजवादी भावना वाले लोग हैं, है ना। और इसी आधार पर मैं आपको बता दूं कि उनका मानना ये था कि रूस में मजदूर नहीं बल्कि किसान ही क्रांति की मुख्य शक्ति बनेंगे।
और वे क्रांति का नेतृत्व करेंगे और रूस बाकी देशों के मुकाबले ज़्यादा जल्दी समाजवादी देश बन जाएगा, है ना। लेकिन मैं बता दूं कि ये उनका मानना था। 19वीं सदी के आखिर में अगर हम बात करें तो रूस के कुछ ग्रामीण इलाकों में समाजवादी जो थे वो काफ़ी ज़्यादा सक्रिय थे। सन 1900 में उन्होंने सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी पार्टी, समाजवादी क्रांतिकारी पार्टी यानी का गठन कर लिया और इस पार्टी ने क्या किया, किसानों के अधिकारों के लिए संघर्ष किया और मांग करी। मांग क्या की कि सामंतों के कब्जे वाली ज़मीन फौरन किसानों को सौंप दी जाए। दोस्तों, किसानों के सवाल पर सामाजिक लोकतंत्रवादी, सोशल डेमोक्रेट्स जिन्हें कहा जाता अंग्रेजी में, ये खेमा समाजवादी क्रांतिकारियों से सहमत नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि इसे समझिए, लेनिन का ये मानना था कि किसानों में एकजुटता नहीं है, वे बटे हुए हैं और कुछ किसान गरीब थे तो कुछ अमीर, कुछ मजदूरी करते थे तो कुछ पूंजीपति थे जो नौकरों से खेती करवाते थे। अब इन आपसी विभेदों के चलते हुआ ये कि वे सभी समाजवादी आंदोलन का हिस्सा नहीं हो सकते थे, है ना। और सांगठनिक रणनीति की अगर हम बात करें तो इसके सवाल पर पार्टी में गहरे मतभेद थे, है ना, डिस्प्यूट्स थे। व्लादिमीर लेनिन जो बोल्शेविक खेमे का मुखिया था, वो ऐसा, उनका ऐसा सोचना था कि जार जो राजा है, शासित रूस सदस्यों की संख्या और स्तर पर उसका पूरा नियंत्रण जो है वो होना चाहिए, है ना। और दूसरा खेमा जो कि मेंशेविक है, मानता था कि पार्टी में सभी को सदस्यता दी जानी चाहिए। अब बात करते हैं उथल पुथल के समय की, जो है 1905 की क्रांति। दोस्तों, रूस एक निरंकुश राजशाही था और अन्य यूरोपीय शासकों की जो हमने बात करी उनके विपरीत 20वीं सदी की शुरुआत में ही अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय जार राष्ट्रीय संसद के अधीन नहीं था। उदारवादियों ने इस स्थिति को खत्म करने के लिए क्या किया, बड़े पैमाने पर मुहिम चलाई और 1905 की क्रांति के समय उन्होंने संविधान की रचना के लिए सोशल डेमोक्रेट और समाजवादी क्रांतिकारियों को साथ लेकर किसानों और मजदूरों के बीच काफ़ी काम किया, है ना। अब मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें हाईलाइट की है, आप इसे समझिएगा। रूसी साम्राज्य के तहत उन्हें राष्ट्रवादियों जैसे कि पोलैंड में और इस्लाम के आधुनिकीकरण के समर्थक जदीदियों मुस्लिम बहुल इलाकों में इनका भी समर्थन मिला। और फिर रूसी मजदूरों के लिए 1904 का साल बहुत बुरा रहा, है ना। ज़रूरी चीज़ों की कीमतें बहुत तेज़ी से बढ़ी, इतनी तेज़ी से बढ़ी कि जो वास्तविक वेतन था उसमें 20% तक की गिरावट आ गई। समझिएगा आप इस चीज़ को, 20% की गिरावट वास्तविक वेतन में आ गई, यानी वेतन तो कम नहीं हुआ लेकिन उसमें गिरावट आ गई, इतनी चीज़ें जो हैं बढ़ गई महंगाई उनकी, है ना। उसी समय मजदूर संगठनों की सदस्य में सदस्यता में भी तेज़ी से वृद्धि होने लगी और जब 1904 में ही गठित की गई असेंबली ऑफ रशियन वर्कर्स यानी रूसी श्रमिक सभा के चार सदस्यों को प्यूतिलोव आयरन वर्क्स में उनकी नौकरी से हटा दिया गया, तब आप समझिए कि मजदूरों ने आंदोलन छेड़ने का ऐलान कर दिया, है ना। और अगले कुछ दिनों के भीतर क्या हुआ, सेंट पीटर्सबर्ग के एक लाख दस हज़ार से ज़्यादा मजदूर काम के घंटे घटा करके आठ घंटे किए जाने, वेतन में वृद्धि करने और कार्य स्थितियों में सुधार की मांग करते हुए हड़ताल पर चले गए। कितने? एक लाख दस हज़ार से ज़्यादा मजदूर। समझ रहे हैं आप दोस्तों, ये वही समय था जब पादरी गैपॉन के नेतृत्व में मजदूरों का एक जुलूस, आप समझिए कि विंटर पैलेस जो जार का महल था उसके सामने पहुंचा तो पुलिस और यहाँ पर लिखा गया, मतलब बताया गया है, कोसैक्स ने मजदूरों पर हमला बोल दिया और दोस्तों इस घटना में सौ से ज़्यादा मजदूर मारे गए और लगभग तीन सौ घायल हुए। इतिहास में इस घटना को खूनी रविवार के नाम से याद किया जाता है। अगर प्रश्न पूछ लिया खूनी रविवार के विषय में तो ये जानकारी आपको अब पता होगी। दोस्तों उन्नीस सौ पाँच की क्रांति की शुरुआत की अगर हम बात करें तो वो इसी घटना से हुई थी, है ना। सारे देश में हड़तालें होने लग गई। जब नागरिक स्वतंत्रता के अभाव का विरोध करते हुए विद्यार्थी अपनी कक्षाओं का बहिष्कार करने लग गए तो विश्वविद्यालय भी बंद कर दिए गए। वकीलों, डॉक्टरों, इंजीनियरों और अन्य मध्यम वर्गीय कामगारों ने संविधान सभा के गठन की मांग करी और करते हुए यूनियन ऑफ यूनियंस की स्थापना कर दी। समझिएगा, इस पैराग्राफ में कुछ नए शब्द आए हैं जिनके बारे में मैं आपको बता देता हूं। निरंकुश राजशाही, राजा का बिना रोक टोक शासन निरंकुश राजशाही कहलाता है। जदीदी के बारे में हमने पढ़ा, रूसी साम्राज्य में सक्रिय मुस्लिम सुधारवादी, उनके लिए ये शब्द लाया गया उपयोग में। वास्तविक वेतन से क्या तात्पर्य है? यह इस बात का पैमाना है दोस्तों कि किसी व्यक्ति के वेतन से वास्तव में कितनी चीज़ें खरीदी जा सकती है, और हमने देखा कि उसमें बीस प्रतिशत की गिरावट आ गई थी। दोस्तों उन्नीस सौ पाँच की क्रांति के दौरान जार ने एक निर्वाचित परामर्शदाता सांसद या ड्यूमा के गठन पर अपनी सहमति दे दी। आप समझिए, क्रांति के समय कुछ दिन तक फैक्ट्री मजदूरों की बहुत सारी ट्रेड यूनियनें और फैक्ट्री कमेटियां भी अस्तित्व में रही। फिर यहाँ पर हमें आगे ये बताया कि उन्नीस सौ पाँच के बाद ऐसी ज़्यादातर कमेटियां और यूनियनें जो हैं वो अधिकृत रूप से यानी ऑफिशियली काम करने लगी, क्योंकि उन्हें गैर कानूनी घोषित कर दिया गया था। राजनीतिक गतिविधियों पर भी भारी पाबंदियां यहां पर लगा दी गई, हमें बताया गया है। और जार ने क्या किया, पहली ड्यूमा का मा, को मात्र पचहत्तर दिन के भीतर और पुनर्निर्वाचित दूसरी ड्यूमा को तीन महीने के भीतर बर्खास्त कर दिया, है ना। अब आप समझिए कि वह किसी तरह की जवाबदेही या अपनी सत्ता पर किसी तरह का अंकुश नहीं चाहता था, वो निरंकुश रहना चाहता था। और उसने मतदान कानूनों में फेरबदल करके तीसरी ड्यूमा में रूढ़िवादी राजनेताओं को भर डाला, उदारवादियों और क्रांतिकारियों को बाहर इससे रखा गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो अब बात करेंगे पहले विश्व युद्ध और रूसी साम्राज्य की। दोस्तों उन्नीस सौ चौदह में दो यूरोपीय गठबंधनों के बीच में युद्ध छिड़ गया। एक खेमे में था जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की, जो केंद्रीय शक्तियां कहलाई, और दूसरे खेमे में था फ्रांस, ब्रिटेन और रूस। ये बाद में इटली और रोमानिया भी इस खेमे में शामिल हो गए थे। और इन सभी देशों के पास में विशाल वैश्विक साम्राज्य थे और इसीलिए यूरोप के साथ साथ ये युद्ध जो था ये यूरोप के बाहर भी फैल गया था। अब दोस्तों इसी युद्ध को पहला विश्व युद्ध कहा जाता है। आप समझिएगा उन्नीस सौ चौदह की बात है, दो यूरोपीय गठबंधन जो है उनके बीच में युद्ध छिड़ चुका है। पहला खेमा है जिसमें जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की हैं, केंद्रीय शक्तियां कहलाती हैं, और दूसरा खेमा है जिसमें फ्रांस, ब्रिटेन और रूस है शुरुआत में, और बाद में इसमें इटली और रोमानिया भी मिल गए, है ना। दोस्तों, इन सभी देशों के पास में विशाल वैश्विक साम्राज्य थे और इसीलिए यूरोप के साथ साथ यह युद्ध जो है वो यूरोप के बाहर भी फैल गया था और इसी युद्ध को पहला विश्व युद्ध कहा जाता है। दोस्तों, इस पहले विश्व युद्ध में युद्ध को शुरू शुरू में रूसियों का काफ़ी समर्थन मिला और जनता ने ज़ार का इसमें साथ दिया। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जैसे जैसे ये जो युद्ध है ये लंबा खिंचता चला गया, ज़ार ने ड्यूमा में मौजूद मुख्य पार्टियों से सलाह लेना छोड़ दिया और उसके प्रति क्या किया, जन समर्थन जो है वो कम होने लग गया। जर्मनी विरोधी भावनाएं जो है वो दिनों दिन बलवती होने लग गई, यानी बढ़ने लग गई। और जर्मनी विरोधी भावनाओं के कारण ही क्या हुआ कि लोगों ने सेंट पीटर्सबर्ग का नाम बदल दिया और बदल करके रख दिया पेट्रोग्राद। समझ गए आप, क्योंकि सेंट पीटर्सबर्ग एक जर्मन नाम था और वो तो इसके विरोधी थे। दोस्तों, जारीना जो जार की पत्नी महारानी थी, अलेक्सांद्रा के जर्मन मूल का होने और उसके घटिया सलाहकारों, खासतौर से नाम आता है यहाँ पे रासपुतिन नामक एक सन्यासी का, जिसने राजशाही को और अलोकप्रिय बना दिया। दोस्तों समझिए, प्रथम विश्व युद्ध के पूर्वी मोर्चे पर चल रही लड़ाई पश्चिमी मोर्चे की लड़ाई से भिन्न थी, यानी अलग थी। पश्चिम में क्या था, सैनिक पूर्वी फ्रांस की सीमा पर बनी खाइयों से लड़ाई लड़ रहे थे, और जबकि अगर हम बात करें पूर्वी मोर्चे की तो इस पर सेना ने काफ़ी बड़ा फासला जो है वो तय कर लिया था। अब इस मोर्चे पर बहुत सारे सैनिक मौत के मुंह में जा चुके थे। सेना की पराजय हुई और उन्होंने रूसियों को मनोबल, रूसियों का जो मनोबल था वो तोड़ दिया। 1914 से 1916 के बीच में दोस्तों जर्मनी और ऑस्ट्रिया में रूसी सेनाओं को भारी पराजय झेलनी पड़ी, हार का सामना करना पड़ा। और फिर समय आया 1917 का, जब तक 70 लाख लोग जो है वो मारे जा चुके थे। पीछे हटती हुई रूसी सेनाओं ने रास्ते में पड़ने वाली फसलों और इमारतों को भी नष्ट कर दिया ताकि दुश्मन की सेना वहां टिक ना सके। दोस्तों, फसलों और इमारतों के विनाश से रूस में 30 लाख से ज़्यादा लोग जो है वो शरणार्थी हो गए और इन हालात ने सरकार और ज़ार दोनों को अलोकप्रिय बना दिया। सिपाही भी युद्ध से तंग आ गए थे और अब वे लड़ना नहीं चाहते थे। ठीक है, मुझे उम्मीद है आप बात समझ आपकी आ रही होगी। ये जो चित्र है आप देख रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि ये पहले विश्व युद्ध के समय का है, रूसी सिपाही है ये जो आपको चित्र में दिखाई दे रहे हैं। शाही रूसी सेना को रूसी स्टीम रोलर कहा जाता था। ये दुनिया की सबसे बड़ी सशस्त्र सेना थी। जब इस सेना ने अपनी निष्ठा बदलकर क्रांतिकारियों को समर्थन देना शुरू कर दिया तो जार की सत्ता भी ढह गई थी, है ना। दोस्तों, युद्ध से उद्योगों पर भी बुरा असर पड़ा, ऑब्वियसली पड़ता ही है, आप जानते हैं। और रूस के अपने उद्योग तो वैसे भी बहुत कम थे, है ना। अब तो बाहर से मिलने वाली आपूर्ति भी बंद हो गई। क्यों हुई? क्योंकि बाल्टिक समुद्र में जिस रास्ते से विदेशी औद्योगिक सामान आते थे, समझिएगा उस पर जर्मनी का कब्जा हो चुका था।
यूरोप के बाकी देशों के मुकाबले की अगर हम बात करें तो रूस के औद्योगिक उपकरण ज़्यादा तेज़ी से बेकार होने लग गए। 1916 तक रेलवे लाइनें टूटने लग गई, अच्छी सेहत वाले मर्दों को युद्ध में झोंक दिया गया, देश भर में मजदूरों की कमी हो गई और ज़रूरी सामान बनाने वाली छोटी-छोटी वर्कशॉप्स ठप होने लग गई। ज़्यादातर अनाज सैनिकों का पेट भरने के लिए मोर्चे पर भेजा जाने लगा। शहरों में रहने वालों के लिए रोटी और आटे की किल्लत पैदा हो गई। 1916 का समय था जब 1916 की सर्दियों में रोटी की दुकानों पर अक्सर दंगे होने लग जाते थे। दोस्तों, अब हम बात करेंगे पेत्रोग्राद की फरवरी क्रांति की। दोस्तों, समय सन 1917 चल रहा है, सर्दियां हैं और ऐसे में राजधानी पेत्रोग्राद की हालत जो है वो ख़राब हो चुकी थी। ऐसा लगता था मानो जनता में मौजूद जो भिन्नताएं हैं उनको ध्यान में रखकर ही शहर की बनावट तय की गई थी। मजदूरों के क्वार्टर और कारखाने नेवा नदी के दाएं तट पर थे। बाएं किनारे पर फैशनेबल इलाके, विंटर पैलेस और सरकारी इमारतें थीं। जिस महल में ड्यूमा की बैठक होती थी वह भी इसी तरफ था। फरवरी में मजदूरों के इलाके में खाद्य पदार्थों की भारी कमी पैदा हो गई। समझिए, नाम ही है फरवरी क्रांति, है ना। तो फरवरी में क्या हुआ कि काफ़ी भारी पदार्थों की कमी पैदा हो गई और भारी मात्रा में, और इस साल ठंड भी कुछ ज़्यादा पड़ी थी। भीषण कोहरा और बर्फबारी हुई थी। संसदीय प्रतिनिधि चाहते थे कि निर्वाचित सरकार बची रहे और इसलिए वो जार द्वारा ड्यूमा को भंग करने के लिए की जा रही कोशिशों का विरोध कर रहे थे। दोस्तों, 22 फरवरी को दाएं तट पर स्थित एक फैक्ट्री में तालाबंदी घोषित कर दी गई। अगले दिन इस फैक्ट्री के मजदूरों के समर्थन में 50 फैक्ट्रियों के मजदूरों ने भी हड़ताल का ऐलान कर दिया और बहुत सारे कारखानों में हड़ताल का नेतृत्व कौन कर रही थी? औरतें कर रही थी। और इस दिन को बाद में दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का नाम दिया गया। समझिएगा, आंदोलनकारी जनता बस्ती पार करके राजधानी के बीचों बीच नेव्स्की प्रॉस्पेक्ट तक आ गई और इस समय तक कोई राजनीतिक पार्टी आंदोलन को सक्रिय रूप से संगठित और संचालित नहीं कर रही थी, है ना। शाम तक प्रदर्शनकारी तितर-बितर हो गए, लेकिन 24 और 25 तारीख को वह फिर इकट्ठा होने लग गए। दोस्तों, सरकार की अगर बात करें तो सरकार ने उन पर नज़र रखने के लिए घुड़सवार सैनिकों और पुलिस को तैनात कर दिया था। समझिए, रविवार 25 फरवरी को सरकार ने ड्यूमा को बर्खास्त कर दिया। सरकार के इस फैसले के खिलाफ राजनीतिक बयान देने लग गए। 26 तारीख आई और प्रदर्शनकारी बहुत बड़ी संख्या में बाएं तट के इलाके में इकट्ठा हो गए। 27 को उन्होंने पुलिस मुख्यालयों पर हमला करके उन्हें तहस-नहस कर दिया। रोटी, तनख्वाह, काम के घंटों में कमी और लोकतांत्रिक अधिकारों के पक्ष में नारे लगाते हुए असंख्य लोग सड़कों पर जमा हो गए। सरकार ने स्थिति पर नियंत्रण कायम करने के लिए एक बार फिर घुड़सवार सैनिकों को तैनात कर दिया, लेकिन घुड़सवार सैनिकों की टुकड़ियों ने प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया। अब समझिए, सैनिकों में गुस्सा था और गुस्साए सिपाहियों ने एक रेजिमेंट की बैरक में अपने ही एक अफसर पर गोली चला दी। समझिए, तीन दूसरी रेजिमेंटों ने भी बगावत कर दी और हड़ताली मजदूरों के साथ आ मिल गए। उस शाम को हुआ ये कि सिपाही और मजदूर एक सोवियत या परिषद का गठन करने के लिए उसी इमारत में जमा हो गए जहां अब तक ड्यूमा की बैठक हुआ करती थी, और यहीं से पेत्रोग्राद सोवियत का जन्म हुआ। अगले दिन दोस्तों एक प्रतिनिधिमंडल जार से मिलने गया। सैनिक कमांडरों ने उसे सलाह दी कि वह राजगद्दी छोड़ दे। उसने कमांडरों की बात मान ली और 2 मार्च को गद्दी छोड़ दी। फिर आगे है कि सोवियत और ड्यूमा के नेताओं ने देश का शासन चलाने के लिए एक अंतरिम सरकार बना ली और तय किया किया कि रूस के भविष्य के बारे में फैसला लेने की जो जिम्मेदारी है वो अब संविधान सभा को सौंप दी जाए और उसका चुनाव सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर किया जाएगा। समझिएगा, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या होता है, आप भलीभांति इससे परिचित हैं। और दोस्तों फरवरी 1917 में क्या हुआ कि राजशाही को गद्दी से हटाने वाली क्रांति का झंडा पेत्रोग्राद की जनता के हाथों में था। ठीक है दोस्तों, इसके बाद है फरवरी के बाद। आप समझिए, अंतरिम सरकार में सैनिक अधिकारी, भूस्वामी, उद्योगपति प्रभावशाली थे और उनमें उदारवादी और समाजवादी जल्दी से जल्दी निर्वाचित सरकार का गठन चाहते थे, है ना। अप्रैल 1917 में बोल्शेविकों के, के निर्वासित नेता व्लादिमीर लेनिन रूस लौट आ गए और लेनिन ने बयान क्या दिया कि युद्ध समाप्त किया जाए, सारी ज़मीन किसानों को हवाले की जाए और बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाए। दोस्तों ये तीनों मांगों को लेनिन की अप्रैल थीसिस के नाम से जाना जाता है। अगर प्रश्न आ गया कि लेनिन की अप्रैल थीसिस क्या है तो आप इन तीन मांगों के बारे में बता दीजिएगा। दोस्तों उन्होंने ये भी सुझाव दिया कि आप अपने रेडिकल उद्देश्यों को स्पष्ट करने के लिए बोल्शेविक पार्टी का नाम कम्युनिस्ट पार्टी रख दिया जाएगा। बोल्शेविक पार्टी के ज़्यादातर लोगों को अप्रैल थीसिस के बारे में सुनकर काफ़ी हैरानी हुई दोस्तों। उन्हें क्या लगता था कि अभी समाजवादी क्रांति के लिए सही वक्त नहीं आया और इसीलिए फिलहाल अंतरिम सरकार को ही समर्थन दिया जाना चाहिए। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगले कुछ महीनों की घटनाओं ने उनकी सोच बदल दी। गर्मियों में मजदूर आंदोलन और फैल गया और औद्योगिक इलाकों में फैक्ट्री कमेटियां बनाई गई। इन कमेटियों के माध्यम से मजदूर फैक्ट्री चलाने के मालिकों के तौर पर तरीकों पर सवाल खड़ा करने लगे और ट्रेड यूनियनों की तादाद बढ़ने लग गई। सेना में सिपाहियों की समितियां बनने लगी। जून में लगभग 500 सोवियत सोवियतों ने अखिल रूसी सोवियत कांग्रेस में अपने प्रतिनिधि भेजे। आप समझिए कि जैसे जैसे अंतरिम सरकार की ताकत कमज़ोर हो रही थी वैसे वैसे बोल्शेविकों का प्रभाव बढ़ने लगा। सरकार असंतोष को दबाने के लिए सख्त कदम उठाने लग गई। सरकार ने फैक्ट्रियां चलाने की मजदूरों द्वारा की जा रही कोशिशों को रोकना और मजदूरों को मजदूरों के जो नेता थे उनको गिरफ्तार करना शुरू कर दिया, प्रारंभ कर दिया। जुलाई 1917 का फिर समय आता है जब बोल्शेविकों द्वारा आयोजित किए गए विशाल प्रदर्शनों का भारी दमन किया जाता है। बहुत सारे बोल्शेविक नेताओं को छिपाना, छिपना या भागना पड़ जाता है और गांव में किसान और उनके समाजवादी क्रांतिकारी नेता भूमि पुनर्वितरण के लिए दबाव डालने लग गए थे। इस काम के लिए भूमि समितियां बना दी गई और सामाजिक क्रांतिकारियों से प्रेरणा और प्रोत्साहन लेते हुए जुलाई से सितंबर के बीच किसानों ने बहुत सारी ज़मीन पर कब्जा कर लिया। ये चित्र आप देख सकते हैं, जुलाई के दिन सत्रह जुलाई 1917 को बोल्शेविक समर्थक प्रदर्शनकारियों पर सेना द्वारा गोलीबारी का ये दृश्य है। ठीक है, अब हम बात करते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हुए अक्टूबर 1917 की क्रांति की। तो हमें यहाँ पर यह बताया है कि जैसे जैसे अंतरिम सरकार और बोल्शेविकों के बीच में टकराव धीरे धीरे बढ़ता गया, वैसे वैसे लेनिन को अंतरिम सरकार द्वारा तानाशाही थोप देने की आशंका दिखाई देने लग गई, है ना। फिर क्या हुआ कि 16 अक्टूबर 1917 को लेनिन ने पेट्रोग्राद सोवियत और बोल्शेविक पार्टी को सत्ता पर कब्जा करने के लिए दोस्तों राजी कर लिया, है ना। सत्ता पर कब्जे के लिए लियोन ट्रॉट्स्की के नेतृत्व में सोवियत की ओर से एक सैनिक क्रांतिकारी समिति का गठन किया गया और इस बात का खुलासा नहीं किया गया उस समय कि योजना को किस दिन लागू किया जाएगा। ध्यान से समझिएगा। और 24 अक्टूबर को विद्रोह शुरू हो गया, संकट की आशंका हुई और इसी को देखते हुए दोस्तों प्रधानमंत्री केरेंस्की सैनिक टुकड़ियों को इकट्ठा करने शहर से बाहर चले गए। तड़के ही सरकार के वफादार सैनिकों ने दो बोल्शेविक अखबारों के दफ्तरों पर घेरा डाल दिया, है ना। टेलीफोन और टेलीग्राफिक दफ्तरों पर नियंत्रण प्राप्त करने और विंटर पैलेस की रक्षा करने के लिए सरकार समर्थक सैनिकों को रवाना कर दिया गया। पलक झपकते हुआ ये कि क्रांतिकारी समिति ने भी अपने समर्थकों को आदेश दे दिया। आदेश क्या दिया इसे समझिए। सरकारी कार्यालयों पर कब्जा कर लें वो और मंत्रियों को गिरफ्तार कर लें, इसका आदेश उन्हें दे दिया गया। और उसी दिन मैं आपको बता दूं कि अरोरा नामक युद्धपोत ने यहाँ पर बताया गया है विंटर पैलेस पर जो है बमबारी शुरू कर दी। और अन्य युद्धपोतों ने क्या किया, नेवा के रास्ते से आगे बढ़ते हुए विभिन्न सैनिक ठिकानों को अपने नियंत्रण में ले लिया और शाम ढलते ढलते पूरा शहर क्रांतिकारी समिति के नियंत्रण में आ गया और मंत्रियों ने आत्मसमर्पण कर दिया। यहाँ पर यह भी बताया है कि पेत्रोग्राद में अखिल रूसी सोवियत कांग्रेस की एक बैठक हुई जिसमें बहुमत ने बोल्शेविकों की कार्रवाई का समर्थन कर दिया और अन्य शहरों में भी बगावतें होने लग गई। दोनों तरफ से हुआ ये कि जमकर गोलीबारी हुई, खास तौर से मॉस्को में, लेकिन दिसंबर तक मॉस्को पेत्रोग्राद इलाके पर बोल्शेविकों का नियंत्रण स्थापित हो चुका था। ये एक छोटा सा ब्यौरा हमें यहाँ पर दिया हुआ है। 1850 से 1880 तक हम देखेंगे रूस में समाजवाद पर बहस हुई। अंठानवे का वो समय था जब Russian Social Democratic Workers Party की स्थापना हुई। फिर 1905 आया जब खूनी रविवार और 1905 की क्रांति। फिर 1917 2 मार्च जार द्वारा पद त्याग दिया गया। 24 अक्टूबर पेत्रोग्राद में बोल्शेविक विद्रोह हो गया।
1918 और 20 में गृह युद्ध हुआ, 1919 में कॉमिंटर्न का गठन हुआ और 29 में सामूहिकीकरण की शुरुआत हो जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे अक्टूबर के बाद क्या-क्या बदला इसकी। तो समझिए, बोल्शेविक निजी संपत्ति की व्यवस्था के पूरी तरह से खिलाफ थे, अब तक हमने यही देखा है ना। और ज़्यादातर जो उद्योग होते थे और जो बैंकों का, बैंकों की अगर हम बात करें तो उसका नवंबर 1917 में ही राष्ट्रीयकरण किया जा चुका था, है ना। अब उनका स्वामित्व और प्रबंधन जो है वो सरकार के नियंत्रण में आ गया था। ठीक है, शहरों में बोल्शेविकों के मकान मालिकों के लिए पर्याप्त हिस्सा छोड़कर उनके बड़े मकानों के छोटे-छोटे हिस्से कर दिए गए। क्यों किए गए? जिससे कि बेघर बार और ज़रूरतमंद लोगों को भी रहने की यहाँ पर जगह दी जा सके, है ना। आप समझ रहे हैं किस तरह के उपाय अपनाए जा रहे हैं, है ना। बोल्शेविक पार्टी का नाम बदल दिया गया और उस बदल करके उसको रूसी कम्युनिस्ट पार्टी बोल्शेविक रख दिया गया। ठीक है, फिर नवंबर 1917 में क्या हुआ, बोल्शेविकों ने संविधान सभा के लिए चुनाव कराए, लेकिन दोस्तों इन चुनाव में उन्हें बहुमत नहीं मिल पाया। फिर समय आया जनवरी 1918 का, जब असेंबली ने बोल्शेविकों के प्रस्तावों को खारिज कर दिया और लेनिन ने असेंबली बर्खास्त कर दी। समझ रहे हैं आप, उनका मत क्या था कि अनिश्चित परिस्थितियों में चुनी गई असेंबली के मुकाबले अखिल रूसी सोवियत कांग्रेस कहीं ज़्यादा लोकतांत्रिक संस्था है। ठीक है, मार्च 1918 में दोस्तों अन्य राजनीतिक सहयोगियों की असहमति के बावजूद बोल्शेविकों ने ब्रेस्ट लिटोव्स्क में जर्मनी से जर्मनी से संधि कर ली और आने वाले सालों में बोल्शेविक पार्टी अखिल रूसी सोवियत कांग्रेस के लिए होने वाले चुनाव में हिस्सा लेने वाली एकमात्र पार्टी रह गई। समझिए, अखिल रूसी सोवियत कांग्रेस को अब देश की संसद का दर्जा दे दिया गया था। रूस एक दलीय राजनीतिक व्यवस्था वाला देश बन गया। ट्रेड यूनियनों पर पार्टी का नियंत्रण रहता था। गुप्तचर पुलिस, जिसे पहले चेका और बाद में ओजीपीयू तथा एनकेवीडी का नाम दिया गया, बोल्शेविकों की आलोचना करने वालों को दंडित करती थी। समझ रहे हैं आप दोस्तों, अक्टूबर 1917 के बाद ऐसे कलाकारों और लेखकों ने कला और वास्तुशिल्प के क्षेत्र में नए प्रयोग शुरू कर दिए। लेकिन मैं आपको बता दूं, पार्टी द्वारा थोपी गई सेंसरशिप के कारण बहुत सारे लोगों का पार्टी से मोह जो है वो भंग भी होने लग गया था। ये चित्र आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर यहाँ पे दिया हुआ है। मास्को में मई दिवस का प्रदर्शन हो रहा, 1918 का ये चित्र है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं गृह युद्ध की। दोस्तों समझिएगा, जब बोल्शेविकों ने ज़मीन के पुनर्वितरण का आदेश दिया है ना कि भाई ज़मीन जो है वो ज़मीन जो है फिर से बांटी जाए, तो उस समय क्या हुआ, रूसी सेना टूटने लग गई और ज़्यादातर सिपाही कौन थे उस समय, किसान थे, है ना। तो क्या हुआ कि वो भूमि का जो पुनर्वितरण था उसके लिए उनको घर लौटना चाहते थे वो, और इसीलिए सेना छोड़कर जाने लग गए। अब गैर बोल्शेविक समाजवादियों, उदारवादियों और राजाशाही के जो समर्थक थे उन्होंने बोल्शेविक विद्रोह की निंदा कर दी और उनके नेता जो थे वो दक्षिणी रूस में इकट्ठा होने लग गए और इकट्ठा होकर के बोल्शेविकों यानी रेड्स से लड़ने के लिए टुकड़ियाँ उन्होंने संगठित करने लग गए। ठीक है, करने लगे। और फिर समय आया 1918 और 1919 का, जब रूसी साम्राज्य के ज़्यादातर हिस्सों पर सामाजिक क्रांतिकारियों ग्रीन्स और जार समर्थकों वाइट्स का ही नियंत्रण रहा। ठीक है, दोस्तों, वाइट्स में जो निजी संपत्ति के हिमायती थे ना, उन्होंने ज़मीन पर कब्जा करने वाले किसानों के खिलाफ काफ़ी सख्त रवैया अपनाया और उनकी इन हरकतों की वजह से हुआ ये कि जो गैर बोल्शेविक के प्रति जनसमर्थन और, और भी तेज़ी से घटने लग गया। फिर समय आया जनवरी 1920 का, जब तक भूतपूर्व रूसी साम्राज्य के ज़्यादातर हिस्सों पर बोल्शेविकों का नियंत्रण कायम हो गया था। उन्हें गैर रूसी राष्ट्रवादियों और मुस्लिम जहीदियों की मदद से यह कामयाबी मिल गई थी, है ना। अब समझिएगा, जहां रूसी उपनिवेशवादी ही बोल्शेविक विचारधारा के अनुयायी बन गए थे, वहीं पर यह मदद काम नहीं आ सकी और मध्य एशिया स्थित खीवा में, अब समझिए जगहों के नाम थोड़े से यहाँ पर आपको कठिन लग सकते हैं, याद रखने की कोशिश कीजिएगा, बोल्शेविक उपनिवेशिकों ने समाजवाद की रक्षा के नाम पर स्थानीय राष्ट्रवादियों का बड़ा पैमाने पर कत्लेआम किया। ऐसे हालात में बहुत सारे लोगों को यह समझ में नहीं आ रहा था कि बोल्शेविक सरकार क्या चाहती है। अब समझिए कि आंशिक रूप से इसी समस्या से निपटने के लिए ज़्यादातर जो गैर रूसी राष्ट्रीयताओं को सोवियत संघ यानी यूएसएसआर दिसंबर 1922 में रूसी साम्राज्य में से बोल्शेविकों द्वारा स्थापित किया गया, राज्य के अंतर्गत राजनीतिक स्वायत्तता दे दी गई। लेकिन मैं आपको बता दूं, क्योंकि आपने अभी तक देखा कि बोल्शेविकों ने स्थानीय सरकारों पर कई अलोकप्रिय और सख्त नीतियां, कौन-कौन सी, जैसे घुमंतुवाद, इसकी रोकथाम की कड़ी कोशिशें थोप दी। इसीलिए हुआ ये कि विभिन्न राष्ट्रीयताओं का विश्वास जीतने के प्रयास आंशिक रूप से ही सफल हो पाए, पूरी तरह से सफल नहीं हो पाए, है ना। अब बात करते हैं समाजवादी समाज का निर्माण, ठीक है। तो समझिएगा, अभी हमने गृह युद्ध देखा। गृह युद्ध के दौरान हुआ ये कि बोल्शेविकों ने उद्योगों और बैंकों के राष्ट्रीयकरण को जारी रखा। उन्होंने किसानों को उस जमीन पर खेती की छूट दे दी जिसका समाजीकरण किया जा चुका था। जब्त किए गए खेतों का इस्तेमाल बोल्शेविक यह दिखाने के लिए करते थे कि सामूहिकता क्या होती है, है ना। शासन के लिए केंद्रीकृत नियोजन की व्यवस्था लागू की गई। अफसर जो थे वो इस बात का हिसाब लगाते थे कि अर्थव्यवस्था किस तरह काम कर सकती है और इस आधार पर वे पाँच साल के लिए लक्ष्य तय कर देते थे। अब समझिए, इसी आधार पर उन्होंने पंचवर्षीय योजनाएं बनानी शुरू भी की। पहली दो योजनाएं उन्नीस सौ सत्ताईस, बत्तीस और तैंतीस से अड़तीस के दौरान औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए काम किया गया। सरकार ने सभी तरह की कीमतें स्थिर कर दी। केंद्रीकृत नियोजन से आर्थिक विकास को काफ़ी गति मिली, ठीक है दोस्तों। मगर तेज निर्माण कार्यों के दबाव में कार्य स्थितियां खराब होने लग गई है। यहाँ पे नाम दिया है मैग्नीटोगोर्स्क, ये जो शहर है इसमें एक स्टील संयंत्र का निर्माण कार्य तीन साल के भीतर पूरा कर लिया गया और इस दौरान मजदूरों को बड़ी सख्त ज़िंदगी गुजारनी पड़ी, जिसका नतीजा यह देखना हुआ कि पहले ही साल में 550 बार काम रुक गया। रिहायशी क्वार्टरों में जाड़ों में शौचालयों जाने की 40 डिग्री क्रम तापमान पर लोग चौथी मंजिल से उतरकर सड़क के पार दौड़कर जाते थे और एक विस्तारित शिक्षा व्यवस्था विकसित की गई। फैक्ट्री कामगारों एवं किसानों को विश्वविद्यालयों में दाखिला दिलाने के लिए खास इंतजाम भी उस समय जो है वो किए गए। दोस्तों, महिला कामगारों के बच्चों के लिए फैक्ट्रियों में बालवाड़ियों बालवाड़ियाँ खोल दी गई, सस्ती स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराई गई, मजदूरों के लिए आदर्श रिहायशी मकान बनाए गए। लेकिन इन सारी कोशिशों के नतीजे सभी जगह एक जैसे बिल्कुल नहीं रहे दोस्तों, क्योंकि सरकारी संसाधन सीमित थे, है ना। अब समझिए स्टालिनवाद और सामूहिकीकरण। नियोजित अर्थव्यवस्था का शुरुआती दौर दोस्तों खेती के सामूहिकीकरण से पैदा हुई तबाही से जुड़ा हुआ था सीधे तौर पर, यह तो अब तक हम समझ गए हैं, है ना। उन्नीस सौ सत्ताईस और 28 के आसपास रूस के शहरों में अनाज का भारी संकट पैदा हो गया। सरकार ने क्या किया, अनाज की कीमत तय कर दी, है ना। उससे ज़्यादा ये हुआ कि कीमत ज़्यादा कीमत पर कोई अनाज नहीं बेच सकता था, लेकिन किसान उस कीमत पर सरकार को अनाज बेचने के लिए तैयार नहीं थे। लेनिन के बाद पार्टी की कमान संभाल रहे स्टालिन ने स्थिति से निपटने के लिए कुछ कड़े कदम उठाए। मन में प्रश्न उठ रहा होगा वो कदम क्या थे? तो दोस्तों उन्हें ऐसा लगता था कि अमीर किसान और व्यापारी कीमत बढ़ने की उम्मीद में अनाज नहीं बेच रहे। स्थिति पर काबू पाने के लिए सट्टेबाजी पर अंकुश लगाना और व्यापारियों के पास जमा अनाज को जब्त करना बहुत ज़रूरी था। दोस्तों 1928 में पार्टी के सदस्यों ने अनाज उत्पादक इलाकों का दौरा किया। उन्होंने किसानों से जबरन अनाज खरीदा और कुलकों के ठिकानों पर छापे मारे। रूस में संपन्न किसानों को कुलक कहा जाता था। समझिए, कुलक किसे कहा जाता था? रूस में जो संपन्न किसान थे उन्हें कहा जाता था। जब इसके बाद भी अनाज की कमी बनी रही तो खेतों के सामूहिकीकरण का फैसला ले लिया गया, है ना। मुझे उम्मीद है आपको यहाँ तक बात समझ में आ रही है। आधुनिक खेत विकसित करने और उन पर मशीनों की सहायता से औद्योगिक खेती करने के लिए कुलकों का सफाया करना, किसानों से ज़मीन छीनना और राज्य नियंत्रित यानी सरकारी नियंत्रण वाले बड़े-बड़े खेत बनाना बहुत ही ज़रूरी उस समय माना गया। ठीक है दोस्तों, फिर उन्नीस सौ उनतीस का समय आया। उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ इकतीस के बीच में मवेशियों की संख्या में एक तिहाई कमी आ गई। सामूहिकीकरण का विरोध करने वालों को सख्त सजा दी जाती थी, है ना। और आप इसे इसे समझिए कि बहुत सारे लोगों को निर्वासन या देश से निकाल दिया गया। सामूहिकीकरण का विरोध करने वाले किसानों का कहना यह था कि वे ना तो अमीर है और ना ही समाजवाद के विरोधी हैं। तो फिर वो है क्या? वे बस विभिन्न कारणों से सामूहिक खेतों पर काम नहीं करना चाहते थे। स्टालिन सरकार ने सीमित स्तर पर स्वतंत्र किसानी की व्यवस्था भी जारी रहने दी, लेकिन ऐसे किसानों को कोई खास मदद उस समय नहीं दी जाती थी। ठीक है, अब दोस्तों समझिए 1930 से 1933 की खराब फसल के बाद तो सोवियत इतिहास का सबसे बड़ा अकाल पड़ा। कब पड़ा? 1930 से 1933 के बीच। याद रख लीजिए, एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है प्रश्न कि सोवियत इतिहास का सबसे बड़ा अकाल कब पड़ा, तो पड़ा 1930 से 33 के बीच में। ठीक है, जिसमें 40 लाख से ज़्यादा लोग मारे गए थे। ये बहुत बड़ी संख्या है, है ना दोस्तों। पार्टी में भी बहुत सारे लोग नियोजित अर्थव्यवस्था के अंतर्गत औद्योगिक उत्पादन में पैदा हो रहे भ्रम और सामूहिकीकरण के परिणामों की आलोचना करने लग गए। स्टालिन और उनके सहयोगियों ने ऐसे आलोचकों पर समाजवाद के खिलाफ साजिश रचने का आरोप लगाया। देश भर में बहुत सारे लोगों पर इसी तरह के आरोप लगाए गए और उन्नीस सौ उनचालीस तक, मैं आपको बता दूं, उन्नीस सौ उनचालीस तक आते आते 20 लाख से ज़्यादा लोगों को या तो जेलों में या फिर श्रम शिविरों में भेज दिया गया था। ज़्यादातर लोगों ने ऐसा कोई अपराध नहीं किया, लेकिन उनकी सुनने वाला कोई नहीं था। बहुत सारे लोगों को यातनाएं दे देकर उनसे इस आशय के बयान लिखवा लिए गए कि उन्होंने समाजवाद के विरुद्ध साजिश में हिस्सा लिया है और इसी आधार पर उन्हें मार दिया गया। इनमें कई प्रतिभावान पेशेवर लोग भी थे जिन्हें मार दिया गया था। और अब हम देखेंगे रूसी क्रांति और सोवियत संघ का वैश्विक प्रभाव। मुझे उम्मीद है कि आप अभी तक अपनी समझ जो है उसको बरकरार रखे हुए हैं, बनाए हुए हैं, तो ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा। बहुत महत्वपूर्ण तथ्यों पर, मुद्दों पर, विषयों पर हम चर्चा कर रहे हैं। यह इतिहास है, है ना, और हमें इसे समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि हमारा वर्तमान इसी इतिहास की देन है। जब हम स्वतंत्रता संघर्ष को पढ़ते हैं ना दोस्तों, तो हम, हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि यह हमें सरलता से मिली हुई कोई चीज़ नहीं है जो किसी खिलौने की तरह हमारी गोद में आकर के डाल दी गई। इसे पाने के लिए, इसे प्राप्त करने के लिए जुड़ा हुआ है एक लम-, लंबा संघर्ष, है ना, जिसकी कहानी हम अभी देख रहे हैं। फिलहाल अब हम बात कर रहे हैं रूसी क्रांति और सोवियत संघ के वैश्विक प्रभाव की। तो समझिएगा, बोल्शेविकों ने दोस्तों जिस तरह से सत्ता पर कब्जा किया था और जिस तरह उन्होंने शासन चलाया, उसके बारे में यहाँ पर हमें ये बताया कि यूरोप की समाजवादी पार्टियाँ बहुत ज़्यादा उससे सहमत नहीं थी, है ना। और लेकिन मेहनतकशों के राज्य की स्थापना की संभावना ने दुनिया भर के लोगों में एक नई उम्मीद जगा दी थी, ठीक है। सोवियत संघ के अलावा भी बहुत सारे देशों के प्रतिनिधियों ने दोस्तों conference of the people of the east 1920 और बोल्शेविकों द्वारा बनाए गए कॉमिंटर्न बोल्शेविक समर्थक समाजवादी पार्टियों का अंतर्राष्ट्रीय महासंघ में इसमें हिस्सा लिया, है ना। कुछ ही विदेशियों को सोवियत संघ की communist university of the workers of the east में दोस्तों शिक्षा दी गई। जब दूसरा विश्व युद्ध शुरू हुआ तब तक सोवियत संघ की वजह से समाजवाद को एक वैश्विक पहचान और हैसियत मिल चुकी थी, ठीक है। मुझे उम्मीद है आपको ये जो बात है ये समझ में पूरी तरह से आई होगी, है ना। लेकिन दोस्तों आप इसे समझिए कि सभी देशों में समाजवाद के बारे में अलग-अलग प्रकार से व्यापक पुनर्विचार जो है वो किया गया, ठीक है। अ, मुझे उम्मीद है कि आपको अब तक के सारी बात समझ में आ चुकी है, ये अध्याय समझ में आ चुका है, है ना। यहाँ पर नए शब्द बताया है प्रति क्रांतिकारी, जिसका अर्थ होता है क्रांति विरोधी, है ना। अ, मुझे उम्मीद है कि ये अध्याय आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा, ये वीडियो आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा। और आपसे ऐसी अपेक्षा है कि अगर ये वीडियो आपको समझ में आया है, ये अध्याय आपको समझ में आया है, तो ज़रूर आप शेयर करें इस वीडियो की लिंक को अपने दोस्तों, साथियों, सहपाठियों, मित्रों, परिजनों के साथ में, ताकि वे भी देख पाएँ, इस वीडियो को समझ पाएँ। और जल्द ही मुलाकात होगी अगले अध्याय के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।